हेलो बच्चों, उम्मीद है आप फिटफाट होंगे और अपनी एग्जामिनेशन की जबरदस्त पढ़ाई कर रहे होंगे। और मैं आपको बेस्ट विशेष भी करूंगा कि आप जरूर बहुत अच्छे नंबर लेके आए। खैर, आज हम लोग वन शॉट की सीरीज में पहुंच गए हैं चैप्टर नंबर 7 पर, Alternating Current के ऊपर। और ये जो अरविंद सर के वन शॉट हैं ये औरों से डिफरेंट हैं। क्या डिफरेंट है मैं आपको दिखा देता हूं। और देखिए कितने बढ़िया तरीके से सरल लैंग्वेज में, इजी लैंग्वेज में आपका काम बनने वाला है। जैसा हर बार बोलता हूं मैं कि अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, क्योंकि लाइक करने में आपका कुछ नहीं जाता, अरविंद सर को मोटिवेशन आता। <laughs> चलिए स्टार्ट करता हूं। तो Alternating Current and electrical machines one shot video है, जैसा आप देख के समझ गए हैं। औरों से अलग क्या है इसमें? औरों से अलग ये है कि इसमें आपको सारे टॉपिक्स कवर मिलेंगे। बेटा मैं इसको रोकता हूं, ये सारे टॉपिक्स आपको कवर मिलेंगे। जीरो टू हीरो सीरीज है, यानी किसी बच्चे ने ज्यादा पढ़ाई नहीं की है या नहीं भी पढ़ा है तो मेरा लेक्चर को अगर सुनता है, देखता है तो उसका काफी काम बन जाएगा। साथ में प्योर टीचिंग मिलेगी, कोई फालतू टॉक्स नहीं मिलेंगी। जैसे ही मैं अभी स्टार्ट करूंगा एक मिनट के अंदर पढ़ाना, पूरा लेक्चर आपको झटके में ही कंप्लीट करूंगा, जिससे आपको कोई भी आपका समय का बर्बादी ना हो। खैर, एक कदम और आगे चलते हैं। जिन बच्चों को प्रेजेंटेशन चाहिए इसका, जो मैं पढ़ाऊंगा यहां पर, वो भी आप फ्री ऑफ कॉस्ट ले सकते हैं। आपको बस Arvind Academy के टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लेना है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में लगा दूंगा, क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। That's all, very easy. और जो बच्चे ये चाहते हैं कि अरविंद सर से पढ़ना, तो Arvind Academy का ऐप भी आता है, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां क्लिक करके उसको डाउनलोड कर लीजिए। आपके फायदे के लिए, हेल्प के लिए बहुत सारे कोर्सेज मिलेंगे। जो कोर्स आपको ठीक लगता है वो आप लेकर अपने मार्क्स बढ़ा सकते हैं या अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। चलिए तुरंत हम लोग आते हैं पढ़ाई के ऊपर और शुरू करते हैं आज का one shot chapter number 7 Alternating Current. तो ये आ गया शुरुआत में Alternating Current. तो सबसे पहली बात ये उठती है कि Alternating Current होती क्या है। देखिए, हमारे घरों में जो हम बैटरी, इन्वर्टर वाली बैटरी से जो करंट लेते हैं ना, बैटरी जो करंट देती है वो होती है डीसी, डायरेक्ट करंट। और Alternating Current जो होती है वो Alternating Current में जो हम पढ़ रहे हैं उसका मैग्नीट्यूड कॉन्टिन्यूसली बदलता रहता है और डायरेक्शन पीरियोडिकली बदलता है। जैसा आप देख पा रहे हैं यहाँ वेवफॉर्म, डायरेक्ट करंट सीधे जा रही है, ये इसमें डायरेक्ट करंट में कभी भी डायरेक्शन जो है चेंज नहीं होता है, और Alternating Current में डायरेक्शन चेंज होता है पीरियोडिकली। पीरियोडिकली का मतलब जैसे ये इतना समय टी बाई टू है तो ये टी बाई टू में यहां चेंज किया डायरेक्शन, फिर इसके बाद टी बाई टू में फिर चेंज किया डायरेक्शन। इस तरह से ये Alternating Current हो गई। और इस केस में तो इसकी जो मैग्नीट्यूड है वो लगातार बदल रहा है। खैर, इसका जो ईएमएफ का फॉर्मूला हम लोग लिखते हैं, देखिए वो ये ई लिखा हुआ है, लिखते वक्त ऐसी डिजाइन तो हम लोग बनाते नहीं, E is equal to E naught sine omega T लिख देते हैं। ये ई क्या चीज है अभी मैं समझाऊंगा। ई है ईएमएफ या वोल्टेज कह सकते हैं आप, और ई नॉट होता है पीक वोल्टेज, मैक्सिमम वोल्टेज, सारी बातें होंगी अभी। और इसी के तर्ज पर आप आई निकाल सकते हैं, I is equal to I naught sine omega T, ये करंट हो गई। अच्छा, ये जो आई है या जो ई है वो कब का है? इंस्टेंटेनियस करंट, किसी क्षण, किस क्षण? जिस क्षण को t is equal to रखेंगे, t is equal to 5 second, तो 5 सेकंड पर ई कितना है और 5 यहां रखेंगे तो 5 सेकंड पर आई कितना है। तो आई और E is the instantaneous current और वोल्टेज, ठीक है। अब क्या है, ये देखिए यहां लिखा भी, ये सब मैंने प्रेजेंटेशन बढ़िया बनाया मन से, जिससे कि आपको, अ, बड़ा फायदा हो। तो आई की बात करूं तो instantaneous value of AC at any instant, any instant का मतलब किसी पर्टिकुलर टाइम पे आपका मन कर गया जानने का, या जरूरत है। और आई नॉट की वैल्यू होती है पीक वैल्यू, तो पीक और maximum value of AC and it is called current amplitude. इसको बोलते हैं करंट एम्पलीट्यूड, जो ई नॉट की मैक्सिमम वैल्यू आती है, जो कि ई, आई नॉट या ई नॉट की बात करें तो आई नॉट हो जाएगा ई नॉट अपॉन आर. खैर, एक कदम और आगे लेके चलते हैं। ये जो एम्पलीट्यूड की बात कर रहे थे, ये देखिए एम्पलीट्यूड वही जो मैं यहां पर इसमें ये जो लिखा होता है I naught sine omega T, तो this is the amplitude of the current, ये है amplitude of the current, amplitude of the current. इसी तरीके से आप बात कर सकते हैं ना वोल्टेज की, ये मैक्सिमम वैल्यू है आइदर साइड। आइदर साइड का मतलब ये अगर आई आपका ऐसे जा रहा है तो ये वाली वैल्यू लेंगे तो भी आई नॉट मिलेगी और ये लेंगे तो भी आई नॉट मिलेगी। आपने वेव वगैरह 11th में पढ़ी है और 9th में भी पढ़ी थी साउंड वेव, तो ऐसे बनाते थे ट्रांसवर्स वेव की कहानी <laughs> अगर आपको याद हो तो। This is the amplitude. इसी तरह ई का भी एम्पलीट्यूड हो जाता है, E is equal to E naught sine omega T. तो ई नॉट क्या हो गया, वोल्टेज का, ईएमएफ का या वोल्टेज का एम्पलीट्यूड, वोल्टेज एम्पलीट्यूड। तो ये आप जानते हैं, कोई खास बात नहीं है, बड़ी आसान सी बात है। अब इंटरेस्टिंग बात आएगी अभी थोड़ी। फिर दूसरी बात देखते हैं हम लोग, टाइम पीरियड। तो टाइम पीरियड का मतलब होता है कि एक उस टाइम में जब ये अपना, अ, पूरा एक साइकिल कंप्लीट करती है। ये जैसे कि आई बनाया या ई बनाया, ऐसे कंप्लीशन आपने दिखाया, तो यहां पर यहां से यहां तक जो टाइम लगा उसको बोलते हो टाइम पीरियड। एक साइकिल को कंप्लीट करने में जितना टाइम लगता है उसको बोलते हैं टाइम पीरियड। मेरे ख्याल से बात पकड़ में आई होगी आपको। और इसी को नॉर्मली हम किससे दिखाते हैं, T is equal to two pi upon omega. और ओमेगा क्या है, एंगुलर फ्रीक्वेंसी भी बोलते हैं, वेलोसिटी भी बोलते हैं, ठीक है। तो ओमेगा हो गया। अगली बात देखते हैं इसके बाद फ्रीक्वेंसी। तो फ्रीक्वेंसी का सिंपल मतलब होता है number of cycles completed in one second. एक सेकंड में कितनी साइकिल्स कंप्लीट हो गई हैं उसे बोलेंगे हम लोग फ्रीक्वेंसी, जिसको नॉर्मली हम लोग एफ से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये बातें आपको पता है क्योंकि इसमें ओमेगा आ रहा है और ओमेगा की वैल्यू आपको मालूम है टू पाई एफ के बराबर होती है, तो ये वैल्यू पुट की जा सकती है और अपने काम को आगे बढ़ाया जा सकता है। अब देखिए, अब ये इंटरेस्टिंग चीजें शुरू होती हैं इसमें। जो एवरेज वैल्यू होती है over the cycle of current वो कितनी होती है, zero. Average value of AC, चाहे ईएमएफ हो चाहे वो करंट हो। कहने का मतलब क्या है कि एक में अगर मैं ये आई बना रहा हूं और एक कंप्लीट साइकिल में यहां से यहां तक एक कंप्लीट साइकिल हो गई जीरो टू टी, इसमें अगर मैं I average लूं, I average over the cycle, over one cycle, तो इसकी वैल्यू जानते हैं कितनी आएगी, शून्य। क्योंकि इसका जब एवरेज लेते हैं तो जीरो आ जाता है। तो यहां पे कई ऐसे टर्म आते हैं दो तीन चार तरह के जो हमें पकड़ने होते हैं। इसी वजह से क्योंकि कंप्लीट साइकिल में एवरेज वैल्यू जीरो आ रही है, इसलिए यहाँ पे जो एवरेज वैल्यू हम बोलते हैं वो हाफ साइकिल की बोलते हैं। हाफ साइकिल मतलब यहां से यहां तक, क्योंकि जब पूरी साइकिल की निकालेंगे तो शून्य मिल जाएगी, तो निकालेंगे कैसे, काम बन नहीं पाएगा। तो अपनी जो डिस्कशंस हैं, बातचीत है, वो आगे कैसे बढ़ेंगे। तो अगर मैं हाफ साइकिल का जिक्र करूं, अच्छा यहां पर एक बात लिखी हुई समझा देता हूं। जो हमारा नॉर्मल मूविंग कॉइल गैल्वेनोमीटर होता है उससे हम करंट वगैरह नहीं नाप पाते एसी, क्योंकि वो डिपेंड करता है डायरेक्शन ऑफ करंट पर। और यहां आप जान ही रहे हैं कि डायरेक्शन ऑफ करंट तो एक, एक हाफ साइकिल में रिवर्स हो जाती है, टी बाई टू में बदल जाती है पीरियड के बाद। तो इस वजह से वो कोई रिजल्ट ही नहीं देता, वो पॉइंटर खड़ा रहता है अपनी जगह, क्योंकि नॉर्मल हमारे घरों में जो एसी आ रही है वो 50 हर्ट्ज की है, तो एक सेकंड में 50 हर्ट्ज 100 साइकिल, तो वो समझ ही नहीं पाता, ऐसे खड़ा रहता है ऐसे। <laughs> लेकिन इसी जगह अगर हमें नापना तो है भाई, तो हम क्या करते हैं, हीटिंग इफेक्ट वाले गैल्वेनोमीटर को यूज करते हैं। ये देखिए यहां पे लिखा हुआ है, we can measure AC by using a hot wire ammeter. Hot wire ammeter में क्या होता है, ये करंट चाहे इधर जाए चाहे करंट इधर जाए, जो आपका तार है उसमें हीटिंग तो पैदा होगी क्योंकि हीट का कोई डायरेक्शन नहीं है। बात पकड़ में आई होगी, कोई वायर अगर ऐसे है, ये रेजिस्टेंस समझ लीजिए, तो करंट ऐसे जा रही है या करंट ऐसे जा रही है, कुछ भी हो जाए हीट तो बनेगी ही आई स्क्वायर आर टी भाई, क्योंकि इसमें हीट तो पैदा ही हो रही है। तो हीटिंग इफेक्ट में आपके करंट का डायरेक्शन का महत्व खत्म हो जाता है, इसलिए इसको, इसका मेजरमेंट कैसे कहते हैं, हॉट वायर एमीटर से। तो ये बात एसी के जो एमीटर्स हैं वो डिफरेंट हैं डीसी वाले से, तो ये थोड़ा बताना था जैसे आपके दिमाग में ये बात रहे। अब देखिए आगे कुछ जैसे चर्चा कर रहे थे कि भाई over the cycle, over the complete cycle इसकी वैल्यू है शून्य, तो हाफ साइकिल की बात करते हैं। तो एवरेज वैल्यू को देखिए हम हाफ से देंगे, ये डेफिनेशन भी है, ये एग्जाम वगैरह में पूछ भी लाती, पूछ भी ली जाती है। तो ये I average या I mean, ये I mean है, I am लिखा हुआ है, तो ये I average या फिर I mean over the complete, over the half cycle होता है, over the half cycle. Half cycle समझ गए होंगे, हाफ साइकिल का मतलब ये जो डायरेक्शन था यहां से लेकर यहां तक की गणना करते हैं। और इसमें बातचीत जो की जाती है वही ये I average किसे कहते हैं, I average कहते हैं कि डायरेक्ट करंट की वो वैल्यू जो किसी पर्टिकुलर यानी हाफ टाइम के अंदर जितना चार्ज देती है उतना ही चार्ज ये फ्लो कर रहा हो, I average in the resistance in the current. मान लीजिए आप समझ में आई बात कि I average क्या हुआ, I average में इस टी बाई टू टाइम के अंदर जितना चार्ज डीसी फ्लो कर, डायरेक्ट करंट फ्लो करती है, उसी, उस वैल्यू डीसी की वैल्यू को I average कहा जाता है। तो इस डेफिनेशन में चार्ज का मामला है। अभी एक टर्म आएगा आरएमएस, रूट मीन स्क्वायर, वहां पर मामला हीट का हो जाता है, तो इसको ध्यान से समझ लीजिएगा। It is defined as the value of direct current which sends the same charge in a circuit in the same time as it sent by the given alternating current in its half time period. It is denoted by I average और I mean. और इसकी I average की वैल्यू क्या हो जाएगी, अगर हम रिलेशनशिप स्टैब्लिश करें इसकी पीक वैल्यू से या एम्पलीट्यूड से, तो two upon pi into I naught, और टू अपॉन पाई करोगे two upon three point one four, तो ये रिजल्ट आ जाता है zero point six three seven I naught. ये एवरेज वैल्यू है। तो एवरेज वैल्यू जब बोल रहे हैं तो यहां पर हाफ साइकिल से मतलब है, फुल साइकिल में तो जीरो ही है। खैर आप बात पकड़ पाए होंगे। इसी तरीके से अगर हम बात करें ई की, पोटेंशियल की, तो पोटेंशियल भी E average equal to two upon pi into E naught आएगा, यानी 0.637 ई नॉट। तो ये दोनों चीजें एक ही तर्ज पे चल रही हैं, आगे समझेंगे हम लोग कुछ बातें। अच्छा, इसी में एक ये स्लाइड मैंने ऐड की थी जिसे आपको दिमागी तौर पे पकड़ना या सीखना आसान रहे। I mean full cycle zero, I mean half cycle, ये वैल्यू लिखी हुई है, ये एवरेज की भी लिखी हुई है, और तीसरी एक वैल्यू और होगी जिसे आरएमएस वैल्यू बोलते हैं, रूट मीन स्क्वायर। तो electric device reads root mean square value, जो इलेक्ट्रिक डिवाइस होते हैं आरएमएस वैल्यू रीड करते हैं। आई आरएमएस की वैल्यू हो जाएगी I naught upon root two, भी चर्चा भी करेंगे, और वी आरएमएस हो जाएगा V, V naught upon root two, जो कि हो जाएगा zero point seven zero seven V naught. तो यहां पर I average का अलग मतलब, पीक वैल्यू आई नॉट का अलग मतलब, इसी तरह we not और आई आरएमएस का अलग मतलब। अब चलते हैं आई आरएमएस के ऊपर। अब ये देखिए आई आरएमएस की बात कर रहे हैं, रूट मीन स्क्वायर और वर्चुअल वैल्यू ऑफ एसी, दो तीन नाम है इसके, root mean square, virtual value, effective value. यहां पर मैंने लिखा होगा 100%, समझा रहा हूं, ये शॉर्ट में लिखा है। तो इसको I R M S root mean square, यही चीज होती है आई वर्चुअल, और यही चीज होती है आई इफेक्टिव। आरएमएस का मतलब रूट मीन स्क्वायर, we मतलब वर्चुअल और इसका मतलब इफेक्टिव। तो कोई भी भाषा यूज की जाए तो पकड़ लीजिएगा कि बातचीत क्या है। अब इसकी डेफिनेशन में हीट आ जाती है, वहां चार्ज की कहानी थी मीन या एवरेज में, यहां हीट की कहानी है। तो it is defined as that value of a direct current, direct current की वो वैल्यू जो सेम हीट प्रोड्यूस करे सेम टाइम में, जो कि Alternating Current प्रोड्यूस कर रही है। तो which produces the same heat heating effect in the resistor as it produced by the given alternating current when passed for the same time, और it is denoted by IRMS, IV, I effective. तो इसमें डेफिनेशन में थोड़ा फर्क है, मैं इसलिए ध्यान दिलवा रहा हूं कि एग्जाम में डेफिनेशन लिखने को आ जावे तो आप फर्क समझिएगा। वहां चार्ज का मामला था, यहां हीट का मामला है। ठीक, आई इफेक्टिव और आई आर एम एस क्या हो गया, one upon root two I naught, जिसकी वन अपॉन रूट टू की वैल्यू निकालोगे तो zero point seven zero seven, seven zero seven वो जेम्स बॉन्ड वाला नंबर है, वही था ना, नहीं जीरो जीरो सेवन था, सॉरी उसका नंबर। <laughs> तो ये 707, तो इसको आप याद रखिएगा zero point seven zero seven I naught के बराबर आई आर एम एस होगी। इसी तरह वी की वैल्यू करेंगे तो वो भी zero point seven zero seven V naught आ जाएगी, जो इसके बाद वो स्लाइड मेरे ख्याल से डाली है मैंने। ये देखिए, अब ये, ये वोल्टेज की बात कर रहे हैं तो वैसे ही डेफिनेशन वोल्टेज की हो गई हीटिंग इफेक्ट पे बेस्ड।
और ई आर एम एस कितना रहा, E naught upon root two यानी zero point seven zero seven E naught. तो ये, ये वैल्यू हो गई। तो आप ध्यान रखिएगा दो तीन तरह की वैल्यू हैं। I average over the complete cycle zero, I average, average जब सिंपल बोलेंगे तो हाफ साइकिल में समझेंगे, तो पीक वैल्यू से उसका रिलेशन क्या था, पॉइंट सिक्स करके आया है, point, point six three seven. Slide के पीछे करके दिखानी होगी मुझे, दिखानी होगी, बात ही कर दी है। ये I average zero point six three seven, और इसके बाद हम लोग जब आगे बढ़े I R M S में तो पॉइंट सेवन जीरो सेवन। तो इन वैल्यूज को हम लोग ध्यान रखेंगे। ये बात डिस्कशन में हो चुकी थी, तो एक कदम और आगे बढ़ते हैं। एक न्यूमेरिकल आ गया, इसको करके मैं दिखाता हूं। The electric mains in a house are mark 220 volt 50 hertz. हमारे घर में जो सप्लाई हो रही है वो 220 वोल्ट और 50 हर्ट्ज है। ध्यान रखिएगा, हमारे घरों में जो सप्लाई होती है वो आरएमएस वैल्यू होती है, पीक वैल्यू नहीं। इसीलिए कहते भी हैं कि Alternating Current खतरनाक होती है डीसी से, कि आप कह तो रहे हैं कि 220 वोल्ट आ रहा है, लेकिन ये तो आरएमएस वैल्यू है, और इसकी आरएमएस की जगह आप जैसे ही निकालेंगे पीक वैल्यू आई नॉट, वो ज्यादा चली जाएगी। तो यहां पर बातचीत करें तो ई आरएमएस दे रखा है 220 वोल्ट और फ्रीक्वेंसी दे रखी है 50 hertz. Write down the equation for instantaneous voltage. Instantaneous voltage की स्टैंडर्ड इक्वेशन हम क्या लिखते हैं, E is equal to E naught sine omega t. तो ई नॉट के लिए हमें ई नॉट निकालना होगा यहां से, तो ई नॉट की वैल्यू क्या निकालोगे, ई आर एम एस 220 वोल्ट है, तो E R M S is equal to E naught upon root two, ये करते थे हम लोग। तो E naught E R M S root two, तो रूट टू के लिए वन पॉइंट फोर वन फोर होती है, तो दो सौ बीस इंटू one point four one four, इसको जब सॉल्व करोगे तो करीब करीब 311 आ जाएगा ई नॉट. और ये ई नॉट आपका 311 बन गया। और इसको मैं लिख लेता हूं एफ के फॉर्म में, तो इसको लिख दीजिए E is equal to E naught sine two pi F T. E लिखा, ई नॉट है 311, साइन लिखा two into three point one four, frequency 50 है, इंटू टी डाला, तो वैल्यू कितनी हो गई 311 साइन, इसको मल्टीप्लाई वगैरह करोगे तो 314 टी आ जाएगा, और ये हो गया आपका volt. This is the answer, ये जो इक्वेशन लिखनी थी आपकी। तो मैं साइड में हट जाता हूं, इसको नोट कर लीजिए और देख लीजिए कैसे निकाली गई है, जिससे एग्जामिनेशन में आए तो आप कर पाएं। मैं हट जाता हूं, आप इसको, अ, नोट करें कि कैसे ये किया गया है। मेरे ख्याल से आपने या तो पॉज कर लिया होगा या स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, इसको कर लिया होगा। एक कदम और आगे बढ़ाते हैं। अब देखिए यहां पर एक इस तरह का भी कभी-कभी पूछ लेते हैं, तो हमेशा ध्यान रखिएगा जो आरएमएस वैल्यू होती है ना, calculate the RMS value of the alternating current as shown in the figure. तो आई आरएमएस का जो फॉर्मूला था उसमें इसका मतलब ही इलेवेंथ में भी पढ़े वैसे आप, रूट का मीन का square, I one square plus I two का स्क्वायर प्लस I three का स्क्वायर अपॉन थ्री। ये भी ध्यान रखिएगा, इसलिए इसको पिकअप किया है कि बाय the way आपके सामने ये आ जावे तो आप इसको कर पावें, नहीं तो पता लगा पता ही नहीं है कि कैसे हैंडल करना है। अब यहां पर बातचीत देखी जाए तो I one पकड़ लो, तो I one कितना है देखिए दो एम्पियर है, ये I one, ये आई टू, ये I three. तो I one मैं लिखता हूं, I one का मतलब हो गया दो का स्क्वायर, आई टू हो गया माइनस टू और I three हो गया वापस टू। तो वैल्यू क्या आएगी, दो का स्क्वायर दो चार, चार आठ, चार बारह, तो बारह, बारह अपॉन तीन यानी अंडर रूट फोर यानी two, two ampere is the answer. इस तरीके से ये आप कर सकेंगे, कर लेंगे। मैं किनारे हटता हूं, नोट कर लें इसको या, अ, जो भी चीज सुविधाजनक लगे वैसा कर लें। चलिए एक कदम और आगे चलते हैं, फेजर्स एंड फेजर डायग्राम देखते हैं। कई बच्चों को ये क्लियर नहीं होता, लेकिन ये बहुत ही सरल बात होती है। एक्चुअली होता क्या है ना, ये लॉजिक क्या है इसके पीछे। देखिए करंट और वोल्टेज ये तो स्केलर क्वांटिटीज हैं, वेक्टर क्वांटिटीज तो है नहीं। लेकिन Alternating Current की जब पढ़ाई की गई तो ये देखा गया कि अगर हम इनको स्केलर मान के पढ़ेंगे तो हमारे रिजल्ट्स जो प्रैक्टिकल एक्सपेरिमेंट करने पे आ रहे हैं उससे मैच नहीं करते हैं। और अगर हम इनको Alternating Current की स्टडी के लिए वेक्टर क्वांटिटी मान लें कि V को वेक्टर मान लें, I को वेक्टर मान लें और वेक्टर वाले रूल अप्लाई कर दें, तो पता लगा हमारे, हमारा जो एक्सपेरिमेंटल डाटा है, जो एक्सपेरिमेंट करके जो वैल्यू आ रही थी वो हमारी थ्योरी से मैच कर जाती है। तो इसलिए इस टॉपिक में, इस चैप्टर में हम लोग करंट को और वोल्टेज को वेक्टर क्वांटिटी की तरह ट्रीट करते हैं, ठीक। अब उसी में एक बहुत ही वेक्टर क्वांटिटी तो हमने बोल दिया, लेकिन उस चीज को और रिफाइन करने कर, करेंगे अगर आप, तो उसे बोलते हैं फेजर डायग्राम। तो फेजर डायग्राम क्या है? फेजर डायग्राम बहुत सरल बात है कि आप के पास एक V है वोल्टेज, एक करंट है I, दोनों सेम एंगुलर फ्रीक्वेंसी की होनी चाहिए, पहली बात शर्त है, ओमेगा सेम होना चाहिए दोनों का, ठीक है। एंगुलर फ्रीक्वेंसी या एंगुलर वेलोसिटी जो भी बात बोलनी चाहते हैं आप। अगर वोल्टेज और करंट को हम सेम एंगुलर फ्रीक्वेंसी की वोल्टेज और करंट को वेक्टर फॉर्म में प्लॉट करें विथ प्रॉपर फेज डिफरेंस, तो इसी प्लॉटिंग को, इसी डायग्राम को हम फेजर डायग्राम बोलते हैं। अभी मैं बना के दिखाऊंगा, अभी अब बना भी है यहां पर। तो देखिए यहीं पर लिखा हुआ है, a diagram that represent alternating current and voltage of the same frequency. Frequency same होगी तो ये बन पाएगा, वरना अलग-अलग भाग जाएगा। As rotating vectors phasors along with proper phase angle between them is called a phasor diagram और अर्गान डायग्राम। तो कहीं लिखने को आ जाए क्या होता है फेजर डायग्राम, तो आप लिख दीजिएगा, ये वर्ड्स बिल्कुल चुस्त वर्ड हैं और मैं समझा तो रहा ही हूं आपको। तो यहां इस डायग्राम में अगर आप देखें तो यहां पर मतलब यहां ऐसे ही समझ लीजिए, ये मान लीजिए एक वोल्टेज आपने बनाया है ऐसे वेक्टर की तरह, तो इसकी इस लेंथ को ना ई नॉट बोलते हैं ऐसे, और इसका जो, अ, प्रोजेक्शन होता है ऑन वाई एक्सिस, जैसे ये आपने ड्रॉप किया तो this value is known as a E, instantaneous value. आपने इक्वेशन पढ़ी थी ना, E is equal to E naught sine omega T, तो ये ई नॉट है इसकी लंबाई, और ये ई क्या है, ये प्रोजेक्शन, क्योंकि जैसे जैसे आगे बढ़ेगा ये ई, आप देखेंगे प्रोजेक्शन फर्क कर जाएगा। यहां देखिए इतना हो गया, तो ये इंस्टेंटेनियस वैल्यू है ई, और ये क्या है, उसकी लंबाई ई नॉट है। अब ई और आई को एक साथ प्लॉट कर दिया जाता है। यहां, यहां कहीं मैं थोड़ा खिसका लेता हूं, तो इसी डायग्राम को मैं साफ शब्दों में बनाने का प्रयास कर रहा था। जैसे मान लीजिए ई नॉट आपने इधर दिखा दिया और आई वाला डंडा थोड़ा छोटा बना दिया। अब यहां पर देखिए ये है आई नॉट, तो this value is known as a E and this value is known as a instant current I. ये फेजर डायग्राम है और दोनों के बीच में ये जो है फेज एंगल है फाई। और अगर हम इसको ई, अगर इसके फॉर्मूले को E is equal to E naught sine omega T लिख रहे हैं, तो ये ओमेगा टी क्या है, ओमेगा टी देखिए ये एंगल है ये ई वाले का, ई नॉट जो ई बनाया है उसके लिए ओमेगा टी, और आई वाला उससे आगे है इस समय, यानी आई की इक्वेशन लिखनी जाए पड़ जाए तो I naught sine omega t plus phi लिखना होगा आपको यहां, क्योंकि ये ओमेगा टी से फाई एंगल आगे है। तो इस केस में अगर आप देखें तो करंट आगे है पोटेंशियल से, मतलब current leads the potential by phi angle, इसी को फेज डिफरेंस बोल रहे हैं और कुछ थोड़े। तो आप समझ पाए यही जो डायग्राम, अब कई ये इस डायग्राम में ऐसे गोला लगाया गया है, आप गोला लगा भी सकते हैं और ना लगाइए तो, तो भी अच्छी बात है, क्योंकि कम किचर पिचर लगेगी। तो गोला पहले गोला बनाया जाता था, लेकिन फिर गोला को छोड़ दिया गया। और ये जो वेक्टर है ये किस स्पीड से भाग रहे हैं, ये देखिए इस ओमेगा स्पीड से घूम रहे हैं, ये भी घूम रहा है ओमेगा से, दोनों सेम स्पीड से भाग रहे हैं, तो फेज में कोई डिफरेंस नहीं आ रहा है। एंगुलर वेलोसिटी या एंगुलर फ्रीक्वेंसी सेम है। ओमेगा फर्क होएगी तो पता लगा हर क्षण कौन आगे कौन पीछे समझ ही में नहीं आ रहा है, भसड़ मच जाएगी, हमारे लेवल का तो रह नहीं जाएगा। हमारा लेवल का मतलब है बोर्ड्स, नीट, जेई, है ना, वो तो कुछ पीएचडी लेवल की बातें हो जाएंगी या एमएससी लेवल की। ठीक बात पकड़ में आई होगी कि क्या चर्चा कर रहे हैं। तो ये मैंने आपको बना के दिखाया और आगे भी और समझ में आ जाए इसलिए एक कदम और आगे बढ़ा लेता हूं। मेरे ख्याल से हाँ यही स्लाइड है। देखिए यहां लिखा हुआ है, अगर मैं ये इक्वेशन लिख दूं E is equal to E naught sine omega t और दूसरी इक्वेशन लिख दूं I is equal to I naught sine omega t plus phi, और मैं आपसे पूछूं कि इन दोनों में फेज एंगल बताइए, तो फेज एंगल तो आप बता ही देंगे, फेज डिफरेंस एंगल, ये इसे बोलते हैं फेज, आपने पढ़ रखा है, this is phase, this is phase, argument of sine मतलब साइन का एंगल, तो इसका फेज ये है, इसका फेज ये है, दोनों के फेज घटा मारो तो घटाओगे तो फाई तो फाई तो मिलेगा, तो phi is the <laughs> phase difference. और हम ये भी समझ पा रहे हैं यहां मेरे बच्चों कि कौन आगे है कौन पीछे है। भाई जिसका एंगल ज्यादा है वो आगे है, इतनी सरल, जितना एंगल पीछे वो पीछे, यानी I lead कर रहा है, लीड मतलब आगे, I lead कर रहा है by phi angle with the voltage. काम खत्म। ही कोई बहुत सरल होता है, ये चैप्टर ही बहुत सरल है। आगे समझते हैं एक कदम। अब देखिए इंपीडेंस एंड रिएक्टेंस। अब ये देखिए पूरा जो एसी सर्किट होता है ना, एसी सर्किट जो जैसे कि रेजिस्टेंस पढ़ा हम लोगों ने टेंथ क्लास से पढ़ते आ रहे हैं, उससे पहले से भी पढ़ा होगा। What is the resistance? Resistance होता है opposition to the current, current का विरोध करने वाला गुण। <laughs> नहीं, रेजिस्टेंस। अब जब एसी सर्किट पूरा बन जाता है तो एसी सर्किट में जो अपोजिशन टू the current होता है, करंट का विरोध करने वाला क्वांटिटी, उसको बोलते हैं इंपीडेंस, और जेड से डिनोट करते हैं। ये बनाया जेड। तो what is Z? Z is also a also the opposition to the current, लेकिन किसमें? In the full circuit, in the whole circuit of alternating current. बस इतनी सी बात है। अब वो आपका कैसा सर्किट है, जैसे हमारे कोर्स में सीरीज एलसीआर सर्किट है तो वहां भी जेड हो गया। अब मान लीजिए जो कोर्स में नहीं है बात करें तो पैरेलल पैरेलल एलसीआर सर्किट जो कोर्स में हमारे नहीं है उसमें भी जेड का जेड बना रहेगा। बात समझ में आ गई आपको? अब इसी में और जो पार्ट्स होते हैं, मान लीजिए जो अपोजिशन रेजिस्टेंस ऑफर करता है उसको आर बोलते हैं। अब कैपेसिटर जो रेजिस्टेंस ऑफर करेगा उसको एक्सी बोलते हैं। ये लिखा हुआ है यहां कहीं एक्सी, मैं यहां दिखाऊं जिससे मजा आया आपको। ये एक्सी क्या है? कैपेसिटर जो रेजिस्टेंस ऑफर करता है अपोजिशन टू the current, उसको एक्सी बोलते हैं और उसका नाम हो जाता है कैपेसिटिव रिएक्टेंस। बस इतना ही है मामला। ये देखिए कैपेसिटिव रिएक्टेंस। और इसी तरह जो कैपेसिटर पहचानते हैं ना ऐसे, और इंडक्टर जो अपोजिशन टू the current देता है उसे बोलते हैं एक्सएल, इंडक्टिव रिएक्टेंस। ये इंडक्टिव और रिएक्टेंस, और ये क्या होता है? ये कॉयल है समझ लीजिए, ऐसे इंडक्टर होता है तो। और रेजिस्टेंस आप जानते ही हैं, वो तो आर देता ही है साहब। तो ये अलग अलग जो कहानी चल रही है, this is resistance, पढ़े हुए हैं दो तीन साल से, और ये कॉयल जो ऑफर कर रही है इंडक्टिव रिएक्टेंस, और जो कैपेसिटर कह रहा है वो कैपेसिटिव रिएक्टेंस, और जो सब मिल मिला के दे रहे हैं वो इंपीडेंस जेड। बस इतना सरल मामला है। तो जेड की वैल्यू होगी तो पूरे सर्किट के लिए, होल सर्किट के लिए V upon I या V naught upon I out और V R M S upon I R M S फॉर्मूले की तरह दिमाग में बसा लीजिएगा, मौका पड़ेगा <laughs> तो इस्तेमाल कर लेंगे हम लोग। और यहां पर जो वैल्यू है एक्सएल की, देखिए यहां लिखी भी है, दोबारा भी लिख रहा हूं, एक्सएल की वैल्यू होती है ओमेगा एल और एक्ससी की वैल्यू इसी तरह हो जाती है वन अपॉन ओमेगा सी। तो इस बात को हमें पकड़े रहना है कि भाई इसके फॉर्मूले हैं, इस्तेमाल तो होंगे ही। तो ये बात आपकी समझ में आ गई, जैसे इंपीडेंस और रिएक्टेंस में क्या फर्क है। इंडिविजुअल रिएक्टेंस का मामला है, पूरा सब मिल मिला के कांड कर रहे हैं तो इंपीडेंस का मामला है। ठीक है, <laughs> एक कदम और आगे चलते हैं। अब देखिए AC circuit containing only a resistor. अब यहां पर हम लोग अलग इसको अच्छे से समझने के लिए स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। पहले केवल रजिस्टर, कैपेसिटर और इंडक्टर रहेगा, उसमें क्या कांड होता है, फिर उसके बाद दो दो की जोड़ी रहेगी, फिर फाइनली एलसीआर सर्किट हो जाएगा। तो यहां पर केवल रजिस्टर की बात की जाए तो इसमें E and I same phase में होते हैं। सेम फेज में होने का मतलब क्या है? एक साथ बढ़ते हैं, एक साथ घटते हैं।
वो शोले वाली अमिताभ बच्चन और धर्मेंद्र की दोस्ती है, ये दोस्ती हम ना छोड़ेंगे, साथ बढ़ेंगे साथ कटेंगे। <laughs> तो आप पकड़ पा रहे होंगे ना बात को कि they are in harmony. Harmony का मतलब जीवन मरण का प्रश्न है, जो होगा हम दोनों के साथ होगा। तो आई और क्या था भाई, ई, आई और E in case of resistance they are in same phase. ये वेव फॉर्म बना हुआ है, देखिए जब हमारा ई पीक पर पहुंचा जिस टाइम पर, उसी टाइम पर आई भी पीक पर पहुंचा है। जिस टाइम पर ई हमारा जीरो हुआ है उसी टाइम पर आई भी जीरो हुआ है, साथ साथ चल रहे हैं, they are in same phase. तो प्योर रेजिस्टिव सर्किट में ई और आई दोनों सेम फेज में होते हैं, इसे बोलते हैं वेवफॉर्म और इसे बोलते हैं फेजर डायग्राम। फेजर डायग्राम, तो फेजर डायग्राम में बनाने में देखिए ये एक दो मैं दिखा दूं, बाकी तो आप फोटो में पहचान ही लेंगे। ये ई नॉट बना दिया, ई नॉट की वैल्यू ज्यादा है तो लंबा वेक्टर खींच दिया, और इसी के साथ आई है तो आई भी यहीं पर आपने आई नॉट बना दिया, एक के ऊपर एक बन गया क्योंकि साथ साथ चल रहे, कोई फेज डिफरेंस नहीं है। और ये एंगल क्या हो जाएगा, ओमेगा टी बन गया कार्यक्रम। एक्स वाई जेड आप मतलब एक्स वाई लिखना हो तो लिख लीजिए। This is, ये क्या है, ये फेजर डायग्राम है। और जैसे मैंने समझाया था कि अगर आप इसमें प्रोजेक्शन ले लेंगे तो ये इंस्टेंटेनियस वैल्यू है, इंस्टेंट वैल्यू है, ये आई की इंस्टेंट वैल्यू है। और इंस्टेंट वैल्यू कितनी होती है, ये इंस्टेंट वैल्यू पूरी है। ई भी E naught sine omega T के बराबर, I I naught sine omega T के बराबर। तो प्योर रेजिस्टिव सर्किट में ई और आई सेम फेज में, एक साथ घटेंगे एक साथ बढ़ेंगे। अब बात करते हैं कंटेनिंग ओनली इंडक्टर सर्किट। अब इंडक्टर सर्किट में साथ नहीं होते हैं, और मैंने कैसे अपने लिए याद रखा है कि कौन यहां पर लीड कर रहा है या कौन लैग कर रहा है। तो यहां पर देखिए वोल्टेज को मैं V लिखते हैं हम लोग, और इंडक्टर के लिए L symbol होता है। तो मैंने अपने लिए याद कर रखा है कि विक्ट्री उन्हीं की होती है जो लीड करते हैं। तो लीड कौन करेगा, वोल्टेज, और किससे करेगा, करंट ही है। मैंने, मैं भूल जाता था, हो सकता है आप भी भूल जाते हो, अगर आप नहीं भूलते तो कोई परेशानी नहीं, लेकिन मैं भूल जाता था तो मैंने ट्रिक लगा ली कि मुझे कैसे याद रखना है। V L, victory leads, lead जो करते हैं वो जीतते हैं, यानी वोल्टेज लीड करता है इन केस ऑफ इंडक्टर। किससे लीड करेगा, करंट से। बात खत्म हो गई, 90 से लीड करना है इसको। तो यहां पर आप देखिए करंट, अब ये बोलेंगे वोल्टेज लीड कर रहा है या करंट लैग कर रहा है, किताब में ऐसा भी लिखा होता तो उससे मजा नहीं आएगा आपको। वोल्टेज लीड्स और क्या कर सकते हैं, करंट लैग्स, बात दोनों बराबर है। वोल्टेज लीड करता है आई से दोनों बात बराबर है। तो इस तरह समझेंगे तो सिंक्रोनाइजेशन है, एक लय बनी रहती है। कितने से कर रहा है लीड? पाई बाई टू से। तो यहां पर, अ, जो वेव फॉर्म बना, अब देखिए ई आपने बनाया, ई जब, अ, ई जब जीरो था उस समय करंट पीछे थी, इसके नीचे की तरफ देखिए करंट दिख रही है। जब ई पीक पर पहुंचा तो करंट उस समय जीरो पहुंची, इस समय जीरो नहीं, इस समय ये कुछ वैल्यू है निगेटिव, और ये जीरो पहुंची, तो पीछे पीछे चल रही है, पाई बाई टू लैग कर रही है। This is the phasor diagram, this is the wave form, और फेजर डायग्राम यहां बना हुआ है। ई देखिए, ई नॉट इधर खींच दीजिए। अब ये था ओमेगा टी, क्योंकि E is equal to E naught sine omega T लिखा है। अब इससे ये पीछे कितना है, पाई बाई टू, तो ये पीछे देखिए पाई बाई टू खींच मारा हमने, ये पाई बाई टू यहां पर खींच दिया गया, ठीक। तो अगर ये देखिए करंट क्योंकि लैग कर रही है इसलिए इस एंगल में पाई बाई टू घटा के लिख दिया गया है, बात हो गई कंप्लीट। तो in case of inductor circuit voltage leads the current by pi by two, या current lags the voltage by pi by two angle. भाई करंट लैग कर रहा पीछे है या वोल्टेज आगे है, बात तो बराबर ही है, कोई आगे है पीछे है, किसी को बोलो उससे क्या फर्क पड़ता है। अब इसका देखिए इंडक्टिव रिएक्टेंस का मामला है, जो एक्सएल की हम लोग बात कर रहे थे। एक्सएल की वैल्यू है omega L is equal to two pi F L, इसको आप ध्यान करके रखें। अपोजिशन टू द करंट। अब एक्सएल यहां पर कभी-कभी ग्राफ आप पूछ लेते हैं आपसे, इससे आप क्या समझे कि XL is proportional to F, frequency के प्रोपोर्शनल है। अगर फ्रीक्वेंसी हमारी जीरो है तो एक्सएल भी जीरो है, यानी डीसी के लिए, डीसी में तो एफ जीरो होता है, तो डीसी के लिए ये कोई भी एक्सएल नहीं होगा, शून्य होगा। फॉर डीसी कहीं लिखा, ये अच्छा लिखा, Thus an inductor allows DC flow through it easily but oppose, opposes the flow of AC. DC को आराम से जाने देगा, कोई भी अपोजिशन नहीं करेगा, और एसी के लिए अपोजिशन करेगा क्योंकि उसमें फ्रीक्वेंसी है, जितनी ज्यादा फ्रीक्वेंसी की एसी डालेंगे उतनी वो विरोध करेगा। I R M S की वैल्यू क्या, I naught upon root two, E naught upon वही वैल्यू रख दी ओमेगा एल रूट टू, ये आई नॉट को ई नॉट अपॉन एक्सएल और E R M S upon omega L और E R M S upon XL. ये सारी वैल्यूज मैंने इसलिए लिखी हैं कि सारी मौके मौके पे काम आती हैं, तो इसको याद करना आपका धर्म है। <laughs> तो सिंपल बात के लिए I R M S is equal to E R M S और ये रहा नीचे एक्सएल। लेकिन याद ये तीनों चारों चीज करिएगा, जगह जगह इस्तेमाल होती मिलेंगी। खैर, इसमें ग्राफ आपसे अक्सर पूछा जाता है जिसकी पिक्चर ये है कि फ्रीक्वेंसी बढ़ाने पर एक्सएल बढ़ रहा है, तो ये देखिए लीनियर ग्राफ, एक स्ट्रेट लाइन ग्राफ मिलता है, क्योंकि यहाँ पे जो रिलेशनशिप निकाली थी वो XL is proportional to F निकाली थी।
ये कैसा फोटो बनाता है, डायग्राम बनाता है, स्ट्रेट लाइन। आप जानते हैं बहुत सारे डायग्राम आपने पता नहीं कितने बना दिए, मैथ्स वाले तो बनाते ही रहते हैं, बायो वाले भी इतना जानते हैं, नहीं जानते तो जान लीजिए। तो जैसे जैसे ये पूछा जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट, तो ये आप समझ गए। अब तीसरा खिलाड़ी कैपेसिटर बचा है। अब कैपेसिटर के ऊपर आ गए हम लोग। प्योर कैपेसिटर सर्किट, यानी इस सर्किट में, अच्छा सिंबल इसका देखिए Alternating Current का ऐसे बनता है, डीसी वाला आप जानते थे डायरेक्ट करंट का ऐसे बनाते हैं सेल का, लेकिन Alternating Current का सोर्स बनाते हैं तो ऐसे बनाते हैं, और इसको E is equal to E naught sine omega T लिख देते हैं। E naught sine omega T का मतलब E इधर लिखा हुआ है, ठीक। इस तरीके से कार्यक्रम होता है। और ये कैपेसिटर एक लगा है केवल। अब जो हमारा इंडक्टर में होता था उसका उल्टा होगा, वहां वोल्टेज लीड करता था, यहां वोल्टेज लैग करेगा। इतना बस सीख लीजिए, बात खत्म हो गई। वोल्टेज लैग कर रहा है तो करंट लीड कर रही है पाई बाई टू से, बस काम खत्म। तो E is equal to E naught sine omega T और करंट लीड कर रही है यहाँ पे, पिछले वाले का उल्टा, तो ये बन जाती है I naught sine omega T plus pi by two. पकड़ के रखें इतना। और ये वेव फॉर्म जैसा मैंने समझाया था, E देखिए यहां से चल रहा है, जब ये E zero था उस समय करंट आगे थी पाई बाई टू, यानी पीक पर थी, और इसी हिसाब से वेव फॉर्म बन गया। यहां पर देखें तो ये देखिए ई नॉट ऐसे बना रखा है, करंट इससे आगे है पाई बाई टू, तो यहां से पाई बाई टू एंगल आगे बना दीजिए आई, आई नॉट की वैल्यू, और ये ओमेगा टी है ही। ये फेजर डायग्राम बन गया। कोई भी परेशानी नहीं है अगर लॉजिकल आप समझ पा रहे हैं सारी बातें। चलिए एक कदम और आगे बढ़ाते हैं। कैपेसिटिव रिएक्टेंस जो बात की जा रही थी वो एक्सी की बात कर रहे हैं हम लोग, और एक्सी की वैल्यू मैंने लिखी थी क्या, वन अपॉन ओमेगा सी। तो यही बात यहां पर की जा रही कि अपोजिशन टू the current कितना देगा, तो XC is equal to one upon omega C, और इसको one upon two pi F C लिख सकते हैं। अब देखिए यहां पर कहानी XC is inversely proportional to one upon F हो गया है, देखिए ना इससे, यानी अगर हमारी फ्रीक्वेंसी ज्यादा है तो ये कैपेसिटिव रिएक्टेंस कम है, यानी एसी अगर हम भेजना चाहें एक कैपेसिटर से हाई फ्रीक्वेंसी एसी, तो एसी will pass, क्योंकि इसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा है तो अपोजिशन जो है, अपोजिशन कम हो जाएगा। लेकिन डीसी अगर भेजना चाहें तो डीसी अलाउड नहीं है। क्यों? क्योंकि डीसी के केस में F0 होता है, F0 तो एक्सी इनफाइनाइट, यानी डीसी को ये ब्लॉक कर देता है। डीसी कैपेसिटर से पास होके नहीं जाएगी, जाती नहीं रहेगी।
मोमेंट्री जाती है बस, वो भी चार्ज करने के लिए कैपेसिटर, उसके बाद ठप करके बंद, और एसी आराम से पास होती रहेगी। तो ये बात भी समझने की है। For DC F is equal to zero तो एक्सी इनफाइनाइट है, जो मैंने समझाया ये इंपॉर्टेंट है, किधरों पूछा जाता है। तो I R M S की बात है, I naught upon root two और इसी तरह बाकी बातें। तो I R M S is equal to E R M S upon X C. ये जैसा मैंने पीछे बताया था कि ये सब चार पांच जो फॉर्मेट है वो पकड़ के रखिएगा, कहीं भी कोई भी लग जाता है और आपको एकदम शानदार प्रदर्शन करना है। इसके ग्राफ की चर्चा कर लेते हैं क्योंकि ग्राफ बड़ा पूछा जाता है आपके एग्जामिनेशन में। ये देखिए यहां पर जैसा कि हमने देखा था हम लोगों ने कि एक्सी इनवर्सली प्रोपोर्शनल था वन अपॉन एफ, तो ये रेक्टेंगुलर हाइपरबोला बनता है, ये बहुत जगह आप बना चुके हैं, इस तरह का ग्राफ बन जाता है। एफ बढ़ाने पर एक्सी गिर रहा है, लेकिन ये ध्यान रखिएगा ये ग्राफ इंपॉर्टेंट बहुत है, ये वाला भी और इसके पीछे वाला इंडक्टेंस वाला जो था, इंडक्टिव रिएक्टेंस वाला मामला, तो उसको पकड़े रहिएगा। एक कदम आगे बढ़ाते हैं बेटा, और अच्छा ये कोई न्यूमेरिकल है तो इसको कर लेते हैं। लिखा है hundred hertz AC is flowing in a fourteen milli henry coil, find its reactance. ये बहुत ही सरल सवाल है बेटा। ये देखिए हम जानते हैं XL is equal to omega L, और ओमेगा का मतलब होता है टू पाई एफ एल। बस वैल्यू डालनी है, टू लिखा, twenty two by seven, frequency दी है सौ हर्ट्ज, और ये चौदह मिली हेनरी जो एल की वैल्यू है, this is L, fourteen milli ten की पावर माइनस थ्री। अब इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा एट पॉइंट एट ओम। जो भी अपोजिशन टू the current है तो एक्सएल का यूनिट, एक्ससी का यूनिट, are का यूनिट, इंपिडेंस का यूनिट, सबका यूनिट ओम, जेड का यूनिट, एक्ससी, एक्सएल, आर, इन सबका एसआई यूनिट ओम। तो ये क्योंकि अपोजिशन टू the current है तो eight point eight ohm is the answer. हट जाता हूं, उसको नोट कीजिए, फिर आगे की चर्चा करते हैं। खैर आपने मेरे ख्याल से नोट कर लिया होगा, तो एक कदम और आगे बढ़ाते हैं। अच्छा एक न्यूमेरिकल और है, इसको भी सॉल्व करेंगे हम लोग। तो देखिए इसमें क्या कहा गया है, बोला है a pure inductor of 25 milli henry, L की वैल्यू लिख लो खटाक से, 25 है मिली हेनरी, तो मिली को हेनरी में चेंज कर दीजिए, 25 इंटू टेन की power minus three henry is connected to a source of 220 volt. तो ये जो वैल्यू दे रखी रहती है ये आरएमएस वैल्यू है 220 वोल्ट।
Find the inductive reactance, inductive reactance का मतलब XL and RMS current I RMS in the circuit if the frequency of the source is 50 hertz. तो एफ की वैल्यू दे रखी है 50 हर्ट्ज, निकाल लेंगे। अब यहां पर देखिए ये वैल्यू हमको निकालनी थी, तो हम क्या करते हैं, एक्सएल को लिख देते हैं ओमेगा एल, यानी 2 पाई एफ एल। 2 लिखिए 22/7 एंड एफ कितना है 50 और एल कितना है 25 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री। इसको सॉल्व करेंगे तो करीब करीब आ जाएगा 7.85 ओम। तो ये रहा आपका पहला आंसर। दूसरा बोल रहे हैं I R M S निकालिए, तो हमारे पास देखिए एक्सएल भी मौजूद है और ई आर एम एस भी मौजूद है, तो I V is equal to I R की तर्ज पे याद रखो। तो अगर हमें I R M S निकालना है तो हम लिख सकते हैं E R M S upon XL. तो ई आर एम एस कितना है 220 वोल्ट और एक्सएल कितना है 7.85 और ये वैल्यू आ गई 228.03 एम्पियर। ये आंसर हो गया। देखिए कुछ भी परेशानी इसमें नहीं होने वाली। तो आप इसको नोट कर, मतलब स्क्रीनशॉट या पॉज करके नोट, जो भी आप तरीका इस्तेमाल करना चाहते हैं। तो ये क्वेश्चन हो जाता है, बड़ा ही सरल तरीके से होता है। एक कदम और आगे बढ़ाते हैं। अच्छा एक न्यूमेरिकल और है, इसको भी करते हैं भाई। अब देखिए एक कैपेसिटर ऑफ 1 माइक्रोफैरेड, ये कैपेसिटर है तो सी की वैल्यू लिख दीजिए एक माइक्रोफैरेड यानी 10 की power minus six farad is connected to an AC source of EMF this one. अच्छा इसमें इक्वेशन है इसलिए मैंने ले लिया था, जिसे आपको ज़्यादा समझाने में मदद मिले। ढाई सौ two fifty sine hundred omega pi t, ये इक्वेशन दे रखी है। इस इक्वेशन को हम कंपेयर कर सकते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म वाली इक्वेशन से, E is equal to E naught sine omega t। ठीक, तो E यहां पर ई नॉट की वैल्यू कितनी आ गई 250, ओमेगा कितना आ गया कंपेयर कर लो 100 पाई, 100 पाई रेडियन पर सेकेंड। ये डाटा हमारे पास आ गए, सी आ गया, ई नॉट आ गया, ओमेगा आ गया। पूछा क्या, write an equation for instantaneous current through the circuit and give reading of AC ammeter connected in the circuit. हमको आई भी चाहिए और आई का वैल्यू भी लिखना है। अब देखिए ये जो है ना कैपेसिटिव सर्किट है, तो ये है कैपेसिटिव, प्योर कैपेसिटिव सर्किट।
कैपेसिटिव सर्किट। अब याद करो कि प्योर कैपेसिटिव सर्किट में करंट और वोल्टेज में क्या रिलेशन होता था। तो करंट लीड करती थी इसके अंदर, तो current, current will lead, colour बदल लेते हैं थोड़ी देर के लिए, current leads the voltage by pi by two. ये बात पकड़ में आई कहां से? क्योंकि ये प्योर कैपेसिटिव सर्किट है, इसमें ऐसा ही होता है, इंडक्टिव में वोल्टेज लीड करता है। अगर हमें इक्वेशन लिखनी पड़ जाए तो मैं लिखना I is equal to I naught sine omega t plus pi by two, क्योंकि ये लीड कर रही है, इसकी इक्वेशन अगर ये है तो इसकी ये होगी। अब यहां पर वैल्यू निकालने की कोशिश करते हैं। अब आई नॉट लिखना चाहेंगे तो आई नॉट किसको लिखेंगे? आई नॉट हो जाएगा E naught upon X C, और एक्स सी ये देखिए कहीं पर लिख के दिखा दूं आपको तो ज्यादा कंफर्टेबल हो गया आप। देखिए यहां पर मुझे चाहिए कहां गया आई नॉट, तो आई नॉट का मतलब है E naught upon X C, X C होता है वन अपॉन ओमेगा सी, तो ये वैल्यू पूरी क्या बन गई, ओमेगा सी ई नॉट। तो मैं यहां आई नॉट की जगह लिख रहा हूं ओमेगा सी ई नॉट, कहां से निकाला? वहां से निकाला जो आपके सामने है, और sine omega t plus pi by two. अब वैल्यू रखने की बारी आ गई है तो मैं इसको थोड़ा ऊपर करूंगा और वैल्यू डालता हूं। तो ओमेगा कितना था? हंड्रेड पाई, तो यही है ना, हाँ, तो hundred into three point one four और ई नॉट कितना था? ढाई सौ। साइन लिखा, फिर ओमेगा, तो ओमेगा हंड्रेड पाई था, तो hundred pi t plus pi by two. अब इसको थोड़ा सॉल्व कर लेंगे आप तो वैल्यू आ जाएगी zero point zero seven eight six sine hundred pi t plus pi by two. ये वैल्यू आपकी आ गई किसकी, जो इक्वेशन आपको लिखनी थी, आंसर नंबर वन है, वन लिख देते हैं कि ये जो करंट है इंस्टेंटेनियस करंट, उसकी इक्वेशन क्या होगी। देखिए प्यार से मैंने निकाल दी, बिल्कुल सरल होता है, कोई टेंशन नहीं होगा आपको, अच्छे से समझ लें, एकदम हंड्रेड परसेंट बात बन जाएगी। खैर दूसरा शायद क्या निकालना था मैं भूल गया, तो And the given reading of AC ammeter connected in the circuit, AC ammeter की रीडिंग, तो जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं वो आरएमएस निकालते हैं, तो आई आरएमएस चाहिए हमको, जो नपाई होती है उसमें आरएमएस वैल्यू मिलती है, तो आई आरएमएस चाहिए। आई आरएमएस कितना वैल्यू होती है, 0.707 आई नॉट के बराबर, आई नॉट ये है, और यहां पे वैल्यू लिख दीजिए 0.707 into this is I naught 0.0786, और ये अप्रोक्सीमेटली आ जाएगा 0.06 एम्पियर। ये आंसर नंबर 2 है। तो मैं हट जाता हूं, आपको शुरू से दिखा देता हूं जिससे आप बात को पकड़ पाएं। इसको थोड़ा नीचे करना होगा। सवाल अब दिख रहा है आपको, तो ये नोट कर लें या स्क्रीनशॉट ले लें बेटा, फिर एक कदम आगे चलते हैं। नोट कर लिया होगा आपने या स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। इसको थोड़ा ऊपर कर देता हूं, हो गया शायद। ये देखिए यहां पर नोट कर लीजिए आप, तो मेरे ख्याल से नोट कर लिया होगा। फिर आगे चलते हैं हम लोग और देखते हैं हमारे लिए क्या है। तो ये AC circuit with resistance and inductance. अब पेयरिंग शुरू, मतलब जोड़ों में, इसको ना भी बताया जाए तो भी आप समझदार हैं, लेकिन आपको सुविधा हो इसलिए एक दो स्टेप और जिससे परेशानी ना हो आपको। अब यहां पर देखिए हमारे पास रेजिस्टेंस भी है और एल भी है, तो आरएल या एलआर सर्किट हो गया, यही लिखा हुआ है AC circuit with resistance and inductance in series. <coughs> अब यहां पर देखिए E is equal to E naught sine omega t, तो जो सोर्स काम लगा के बैठे हैं वो सोर्स ऐसे सप्लाई कर रहा है। आई नॉट निकालना होगा तो ई नॉट अपॉन इसका टोटल इंपीडेंस क्या होगा, Z, वो ये Z की वैल्यू लिखी है ये, तो इसको समझ लेते हैं पहले। देखिए क्या है इसमें, I की वैल्यू जिस डायरेक्शन में होगी, जिस फेज में, उसी फेज में VR होता है, ये हम देख चुके हैं सेम फेज। लेकिन यहां पर क्या होता है, यहां पर करंट जिस फेज में है उससे इंडक्टर, इंडक्टर, इंडक्टर में वोल्टेज लीड करता है, तो इसके बीच पाई बाई टू एंगल है। तो अगर आप इसका पकड़ने जाएंगे तो वैल्यू क्या बनेगी, ये दोनों को एक राइट एंगल ट्रायंगल बन गया। जिस डायरेक्शन में वी जा रहा है वैसे ही हम लोग पकड़ लेंगे कौन सी डायरेक्शन, उसी की डायरेक्शन हमारी आ, क्या बोलते हैं, अपोजिशन टू the current हो जाएगी। तो यहां पर आप समझ पाए होंगे, एक का वीआर है इधर और दूसरे का वीएल है इधर, तो ये क्या है, ये टोटल हमारा बन गया राइट एंगल ट्रायंगल, यही बात यहाँ दिखाई गई है। देखिए फेजर डायग्राम में, फेजर डायग्राम में पहले देखिए खींचा है हम लोगों ने क्या, ई, ई नॉट, कहीं ई नॉट नहीं खींचा, चाहो तो ई नॉट भी खींच लो, ये ई दिखा रहा है इसको, पहले ई नॉट खींचा उसी डायरेक्शन में, या ई नॉट को हम लोग इसका वी आर कह दीजिए, तो जिस डायरेक्शन में आई है ये उसी डायरेक्शन में देखिए वी आर है, लेकिन क्योंकि इसमें आई रेफरेंस में आई लेते हैं क्योंकि सीरीज सर्किट में आई सब में सेम होता है। मैं बना के एक बार दिखा दूं शायद तो ज़्यादा आपको आसानी पड़े, इसको मैं ऊपर नहीं करना चाहता हूं। तो ये मान लीजिए ये लिया आपने और यहां पर एक करंट बनाई ऐसे आई, दिस इज आई, उसी डायरेक्शन में बना दीजिए वी आर, क्योंकि रेजिस्टेंस के केस में वी आर आई एक ही डायरेक्शन में होते हैं, और जो वी एल है वो इससे 90 डिग्री में है, ये बन गया साहब इससे 90 डिग्री बनाते हुए वी एल। अब ये वी एल है और आपका बना ये पूरी पूरा लेंगे तो ये इसका, इसको ऐसे भी लिख सकते हो वी नॉट एल, या कई जगह वी एल नॉट भी लिखते हैं, मतलब ये पीक वैल्यू है, ये 90 डिग्री पे बन रही है। और इस दोनों का जो पोटेंशियल का रिजल्ट होगा वो आएगा जो सोर्स का रिजल्ट है कि एनर्जी तो कहीं जा नहीं रही, तो इनका जब आप निकालोगे रिजल्टेंट वी एल और वी आर का, ये कहीं बीच में आएगा, दिस इज ई, ई जो आपने सोर्स लगा रखा है। तो ये मैं इसलिए समझा रहा हूं कि एक बार आप समझ लेंगे तो बाकी में मुझे नहीं समझाना पड़ेगा। फेजर डायग्राम समझ रहे हैं? अगर आप अब ये वीएल की ही डायरेक्शन में एक्स है, एक्स का मतलब अपोजिशन टू द करंट, तो आई और इधर एक्सएल दोनों में 90 डिग्री का है, तो हमारा जो इंपिडेंस होता है वो होता है इसके अंदर under root R square plus XL square. ये क्यों? क्योंकि ये पाइथागोरस टाइप बन गई ना, देख पा रहे हैं आप, ये बना आर इधर, ये बना आपका एक्सएल इधर। अब इसका रिजल्टेंट निकाल लीजिए आप, तो रिजल्टेंट निकाल मारेंगे तो कितना आ जाएगा, XL square plus R square बराबर जेड का स्क्वायर, तो Z is equal to under root XL का स्क्वायर प्लस आर का स्क्वायर, इस तरह से। तो ये इंपिडेंस ये पकड़ेंगे, तो R square plus XL square, और यहां पर टेन फाई की वैल्यू करें, जो यहां पे ट्रायंगल बनता है, देखिए ये टेन फाई, फाई क्या है, जो रिजल्टेंट वोल्टेज है वो हमारा आई से कितना एंगल बना रहा है, वो बना रहा है फाई सपोज। अब फाई निकालने के लिए क्या करेंगे, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो बेस क्या हो गया यहां पर देखें वी नॉट आर, और परपेंडिकुलर क्या हो गया वी एल, तो V L upon V R. ये नॉट लगाने का मतलब क्या है, पीक वैल्यू है। अब इसी को जब आप सॉल्व करेंगे तो एक्सएल अपॉन आर आ गया है। तो सरलता के लिए इस वाले में आप याद करने के लिए हमेशा इधर एक्सएल अपॉन आर समझ सकते हैं। In the case of जिसमें रेजिस्टेंस और इंडक्टेंस दोनों लगा हुआ है। ये फॉर्मूला और इन जनरलाइज हो जाएगा जब एलसीआर सर्किट तीनों आएगा। खैर आगे की बात करते हैं सेकंड टर्म की। इसमें एक सवाल आ गया, इसको कर लेते हैं। When an inductor L and a resistor R in series are connected across a 12 volt 50 hertz supply, तो यहां देखिए ये वैल्यू ई आर एम एस दे रखी है 12 वोल्ट, फ्रीक्वेंसी है 50 हर्ट्ज और a current of 0.5 ampere flows in the circuit. तो हमारे पास आई आर एम एस भी है 0.5 ampere. In the circuit the current differs in phase from applied voltage by pi by 3, यानी फाई भी दे रखा है हमारे पास पाई बाई 3। ये पूरा data. Calculate the value of R, R निकालना था तो आर के लिए देखिए हम लोग कई तरीके से निकाल सकते हैं। ये जो पीछे सर्किट था, इस सर्किट में एक्सएल अपॉन आर है, अगर आप कॉस फाई लगा दें आप यहां पर तो ये वैल्यू जानते क्या बन जाएगी, R by Z. Cos phi ले लीजिए और क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो ये हो गया base, base is we are या आप कह दें केवल आर, और दिस इज जेड इंपीडेंस इस डायरेक्शन में। तो ये कॉस फाई भी याद रखिए, आर अपॉन जेड और tan phi XL upon R, दोनों ही बात बन जाती है। अब इसी का इस्तेमाल यहां कर लेंगे हम लोग। अगर हमें कॉस फाई लगाना है which is equal to R by Z, तो हमको जेड चाहिए, तो जेड के लिए क्या करेंगे, E R M S upon I R M S. E R M S कितना है, 12 वोल्ट 0.5, तो ये हो गया 24 ओम जेड। अब यहां वैल्यू रख दीजिए, तो कॉस आर निकालने के लिए जेड कॉस फाई, जेड कितना निकला है 24 ओम, कॉस फाई कितना है पाई बाई 3, यानी 24 इंटू वन अपॉन टू, यानी 12 ओम इज द आंसर। ये आपका आंसर आ गया। देखिए यहां पर इस तरीके से भी सवाल लगा सकते हैं। Tan phi is equal to XL upon R करने जाएंगे तो एक्सएल की वैल्यू यहां गिवन नहीं है और एक्सएल बराबर ओमेगा एल होता है, तो फिर आपको वो जानकारियां मिलने के लिए दूर जाना पड़ेगा बहुत। इट इज बेटर कि कॉस फाई वाला फॉर्मूला इस्तेमाल कर लें। इसको नोट कर लीजिए या स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर एक कदम आगे बढ़ाते हैं। मेरे ख्याल से अब तक हो गया होगा आपका।
अब देखिए एक कदम आगे बढ़ाया, अब इसमें जो सर्किट है वो आर एल सर्किट है, पहले कैपेसिटर था, तो आपको मालूम है कि आर के केस में दोनों तो सेम फेज में रहते हैं, लेकिन एल के केस में जो करंट है उसके पीछे रहता है, वोल्टेज लैग करता है पाई बाई टू से। तो यहां पर सिचुएशन क्या बनेगी, अगर E is equal to E naught sine omega T है तो ये E हमारा लैग करता है, तो हमारी I क्या होनी चाहिए, देखिए I की वैल्यू लिखी है, फिर इसलिए I जो होगा होगा I is equal to I naught sine इससे आगे omega t plus pi by two, जो कि यहां नीचे लिखा होगा। आई नॉट की बा-, बात करें तो आई नॉट का मतलब है E naught upon Z impedance, और Z क्या है, under root R square plus X C का स्क्वायर। वैसे ही तरीके से जैसे फेज डिफरेंस बनता है, फे-, फेजर डायग्राम बनता है, अभी एलसीआर सर्किट में भी बनाएंगे हम लोग। तो Z ये आ गई वैल्यू, देखिए पूरी टेन फाई निकालेंगे तो इसको याद रखने में आसानी रहती है, तो टेन फाई आ गया एक्स सी अपॉन are. और कॉस फाई निकालने अगर आप जाएं, जैसी बातचीत की थी, तो बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो ये रहा आपका base Z upon hypotenuse, hypotenuse is R, तो कहां पे गए बेस अपॉन आर, तो Z upon are दिखाई पड़ रहा है इसके अंदर, ट्रायंगल दिस वन, ये 90 इधर है, ये उल्टा लिख दिया मैंने, R upon Z, R upon Z हर जगह मिलेगा, इसको याद रखिए। Cos phi is equal to R upon Z, power factor की भी बात होगी तो भी दिखाएंगे, आर अपॉन जेड हो गया। तो ये इस तरीके से इसकी कहानी बन गई। एक न्यूमेरिकल इस पे भी ले लेते हैं हम लोग, ये देखिए, और what is the value of current in the AC circuit containing R है 10 ओम, सी है 50 माइक्रो कुलाम, ये कुछ गलत लिख दिया है, प-, 50 माइक्रोफैरेड है, in series across 200 volt 50 hertz AC source. अब यहां पर हमें निकालना क्या है, वैल्यू ऑफ करंट। तो करंट निकालने के लिए हमें चाहिए क्या होगा, आरएमएस करंट। तो I RMS is equal to E RMS upon Z, इस तरह से निकलेगा। तो हमें जेड निकालना है, तो जेड की वैल्यू क्या हो गई, जेड हो गई आर स्क्वायर प्लस कैपेसिटर है तो ये एक्सी का स्क्वायर मतलब R square plus one upon omega square, one upon omega C का स्क्वायर।
यानी और लेके चलें तो इसको लिखो आर स्क्वायर और ओमेगा की जगह वैल्यू डाल दें टू पाई एफ, तो ये वैल्यू बन जाएगी one upon four pi square F square C square, क्योंकि ओमेगा की वैल्यू होती है टू पाई एफ। सारी वैल्यूज पुट कर दीजिए इसमें। तो आर की वैल्यू दस दे रखी थी, one upon four pi square, frequency पचास है और सी कितना है फिफ्टी माइक्रोफैरेड। अब इसको आप सॉल्व करेंगे तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी sixty four point four ohm. ये थोड़ा कैलकुलेशन यहां करना पड़ेगा। तो sixty four point four ohm को यहां रख देंगे तो I R M S में क्या वैल्यू बनी, ई आर एम एस यानी दो सौ, ये दो सौ वोल्ट यहां दे रखा है, और Z की वैल्यू हो गई सिक्सटी फोर पॉइंट फोर, यानी ये वैल्यू हो गई three point one zero ampere. ये रहा आपका आंसर। तो मैं हट जाता हूं किनारे और इसको आप नोट कर लीजिए, फिर चलते हैं आगे, जैसे न्यूमेरिकल करके भी आपका परफेक्शन आ जाए। तो मेरे ख्याल से आपने इतनी देर में नोट कर लिया होगा। एक कदम और आगे बढ़ाते हैं। अब सीरीज एलसीआर सर्किट आ जाता है, तीनों लगे हुए हैं इसमें। आपका कोर्स में यही है, मतलब यहां तक पहुंचने के लिए सीखना तो पड़ता ही है। अब इसमें देखिए <laughs> कहानी कैसे है। सीरीज में मैंने बताया क्योंकि करंट सब में सेम होती है इसलिए करंट को बेस मान लेते हैं। ये करंट माना, इसका वोल्टेज इसी के साथ है, no phase difference. Inductor case में जिधर करंट है उससे लीड करता है वोल्टेज, कैपेसिटर के केस में जिधर करंट है उससे वोल्टेज लैग करता है पाई बाई टू। तो एक लीड कर रहा है, एक लैग कर रहा है, एक साथ में है। तो इसका फेजर डायग्राम देखिए ये बना हुआ है। यहां पर आप देखें तो ये आई है, इसी डायरेक्शन में वीआर हो गया। अब इंडक्टर का वीएल लीड कर रहा है तो इससे पाई बाई टू आगे बनाते हुए this is VL, this is VL, और ये पीछे है तो इससे जो ये बनाया था इससे पीछे हमने बना दिया वीसी, बन गया। अब ये देखिए वीएल और वीसी एक दूसरे के अपोजिट हो गए हैं। अगर अपोजिट है तो उसका कुछ नेट वोल्टेज आएगा। मान लेते हैं इस केस में वीएल बड़ा है, कोई हो सकता है बड़ा हो या सेमी हो, जैसा भी होगा। इस केस में वीएल मान लेते हैं बड़ा है, तो इस वीएल में से आप वीसी घटा देंगे तो इतना टुकड़ा सपोज करिए वीएल माइनस वीसी आ गया है। ये इतना कितना है वीएल में से वीसी घटाने के बाद है। बस इस रिजल्ट में और इस वीआर में आपने वेक्टर वाला फॉर्म लगा दिया, ये रिजल्टेंट निकल आया ई। ये ई कौन सा है? ये ई है।
जो सोर्स लगा के बैठे हैं, क्योंकि अल्टीमेटली कुछ भी कहानी घटे, ई जो है जो कि एनर्जी का फैमिली का है वो तो सेम रहना चाहिए, जो हमने दिया वो दिखना चाहिए। हम ये मान के चल रहे हैं कहीं पर वेस्टेज ऑफ एनर्जी नहीं है अभी, ठीक। तो जितना ई है उतना ई दिखना चाहिए वहां पर। इस तरीके से ये चीजें बन जाती हैं। अभी जो ई है ये आई से कितना एंगल बना रहा है, phi. This is the phase angle. इस फाई को निकालने के लिए अलग से हम एक ट्रायंगल बनाते हैं, इसको बोलते हैं इंपिडेंस ट्रायंगल। जहां पर देखिए Z लिखा है, Z उसी डायरेक्शन में है जिस डायरेक्शन में E है, और ये AP लिखा है XL minus x, ये VL minus VC था तो XL minus XC, और R से बना रहा है फाई। देखिए ये R वाला है तो R से ये जितना होगा उतना ही ये होगा, इसलिए ये लिया। ये ट्रायंगल है, ये देख पा रहे होंगे आप, ये ट्रायंगल है। तो यहां पर ये फाई हो गया, R XL minus XC और Z, इसे बोलते हैं इंपिडेंस ट्रायंगल। खैर, अब E is equal to E naught sine omega T, ये सोर्स लगा के बैठे हो, लग गया काम। आई नॉट निकालना है तो आई नॉट का मतलब होता है E not upon Z, और Z क्या होगा, जैसा आप देख लिखा भी है कि Z की वैल्यू हो जाएगी अंडर रूट आर स्क्वायर और XL minus XC का होल स्क्वायर, जो डिफरेंस आया है XL minus XC। अब कभी मान लीजिए जो बड़े में से छोटा घटाना, डिफरेंस लेना है हमको, ये वैल्यू बन जाती है आपकी, और Z की वैल्यू मैंने लिख दी, Z की वैल्यू हो गई, और ये लिखा है कि ये, ये क्या है Z, ये इंपिडेंस है। तो ये LCR series LCR circuit है जिसके अंदर कहानी बनती है। कुछ स्पेशल केस होते हैं इसके, वो हम लोग अभी समझ लेते हैं। चलते हैं इसके स्पेशल केस को समझने के लिए। स्पेशल केसेस यहां पर अगर when XL is greater than XC, भाई हमारा जो फॉर्मूला अभी आया टेन फाइव वाला, वो होता है इसमें XL minus XC upon R. अब हमारा अगर XL बड़ा हो जाता है तो इस सर्किट का डोमिनेंस किधर होगा, इंडक्टिव सर्किट बोलेंगे इसे। इंडक्टिव सर्किट की तरह बिहेव करेगा, यानी वोल्टेज करंट से लीड करेगा पूरा सर्किट, क्योंकि XL is greater than XC। और उसी तरीके से ये वैल्यू हो गई, देखिए cos phi R by Z, इसको तो याद करके रखेंगे ही। तो यहां पर देखिए वोल्टेज लीड कर रहा है, तो अगर वोल्टेज की इक्वेशन हम ये लिखें जो सोर्स की लिखी है, तो इस ये लीड कर रहा है तो करंट इससे पीछे होनी चाहिए, तो इसमें ओमेगा टी में फाई घटा दिया, तो ये इससे ई आगे है। और इसका ये एक डायग्राम आप आराम से बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि आपने क्या देखा था कि एक्सएल एक्ससी से ज्यादा है तो वीएल वीसी से ज्यादा है, तो वीएल माइनस वीसी ये आ गया, जो अभी समझा था वैसे ही पहुंच गए हम लोग। दूसरे केस में ऐसा हो सकता है कि एक्ससी ज्यादा हो अब देखिए यहां पर XL is less than यानी XC is greater than XL, तो VC is greater than VL, ऐसे समझ सकते हैं, छोटा लिखा हुआ है। तो यहां पर XC माइनस XL हो जाएगा, जो बड़े में से छोटा। तो इसका इस सर्किट का डोमिनेंस कैसा बिहेवियर होगा, कैपेसिटिव सर्किट। ये सर्किट बन जाएगा capacity L series LCR circuit में अगर हमारा XC XL से बड़ा है तो ये कैपेसिटिव सर्किट है। कैपेसिटिव सर्किट में क्या होता है, वोल्टेज लैग करता है, करंट लीड करती है। तो ये कहानी, और cos phi equal to R by Z चल ही रहा है, अभी देखेंगे पावर फैक्टर हो जाएगा। तो यहां पर करंट लीड कर रही है, यानी अगर हमारा E is equal to E naught sine omega T है तो करंट लीड कर रही है यानी आगे होनी चाहिए, तो I is equal to I naught sine omega T plus phi हो जाएगा, क्योंकि यहां पे करंट लीड कर रही है वोल्टेज से। उम्मीद है बात पकड़ पा रहे होंगे। और यहां पर देखिए क्योंकि VC बड़ा है तो इधर घटने वाली प्रक्रिया इधर आ गई, VC माइनस VL, क्योंकि VC is greater than VL। और इस तरीके से ट्रायंगल बना के हम निकाल लेते हैं जैसे वहां बनाया था, ये इंपीडेंस ट्रायंगल। ऐसा भी हो सकता है दोनों बराबर हों, ये घटना यहां पर लिखी लिखी है। थर्ड केस में हो सकता है कि XL बराबर XC हो, यानी VL बराबर VC, तो ये टर्म ही जीरो हो जाएगा। तो उस समय ये सर्किट कैसा हो जाएगा, प्योर रेजिस्टिव, यानी दोनों का वोल्ट, क्योंकि दोनों के जो वोल्टेज होते हैं इंडक्टर के और कैपेसिटर के, वो अपोजिट नेचर में होते हैं। ये डायग्राम देख रहे हैं ना, फेजर डायग्राम अपोजिट है। अगर VL और VC बराबर आ गए तो दोनों मार देंगे एक दूसरे को, शून्य बचेगा, तो प्योर रेजिस्टिव सर्किट रह गया केवल। तो उसे बोलते हैं प्योर रेजिस्टिव सर्किट। और प्योर रेजिस्टिव सर्किट में जो कहानी चलती है I naught equal to E naught upon Z, और Z क्योंकि R है इसलिए सिंपल हम यहां पर अगर VL बराबर VC है तो हम R भी लिख सकते हैं, क्योंकि Z जब आप लिखने जाओगे ना, Z is equal to under root R square plus XL minus XC का होल स्क्वायर। अब यहां XL बराबर XC है तो ये टर्म हो गया जीरो, तो Z बराबर क्या हो गया R। इसलिए इसको E, E naught upon Z या E naught upon R भी लिखा जा सकता है, क्योंकि Z बराबर R है, और बाकी सारे रिलेशनशिप आप अचीव कर सकते हैं। तो इस तरीके से ये स्पेशल केसेस इसके बन जाते हैं। अब एक कहानी थोड़ी और आगे लेके चलते हैं। अब देखिए रेजोनेंस कंडीशन की बात कर रहे हैं सीरीज एलसीआर में। सीरीज एलसीआर सर्किट में रेजोनेंस कंडीशन, तो पहले हमें यह समझ में आना चाहिए कि रेजोनेंस होता क्या है। तो रेजोनेंस वो, वो स्थिति है जब हमें मैक्सिमम करंट अचीव होती है।
तो मैक्सिमम करंट ये लिखा भी है अच्छे वर्ड्स में, a series LCR circuit is said to be in the resonance condition when the current through it has its maximum value. तो करंट अगर मैक्सिमम होनी है तो इंपीडेंस कम से कम होना है। भाई इंपीडेंस क्या, इंपीडेंस क्या होता है? अपोजिशन टू द करंट। तो अगर करंट को मैक्सिमम होना है तो इंपीडेंस को सबसे कम होना है। तो इंपीडेंस सबसे कम, ये देखिए I naught E naught upon Z लिखा हुआ है, और Z में इसकी जो कहानी होती है वो मिनिमम हो, यानी ये एक्सएल बराबर एक्ससी हो। ये देखिए Z आप लिखते हैं ना, under root R square plus XL minus XC का होल स्क्वायर। अब इसकी मिनिमम वैल्यू कब होगी? जब ये शून्य हो जाए, क्योंकि निगेटिव तो हो नहीं सकता ये। तो हमारी एक्सएल बराबर एक्ससी जो होती है वो होती है रेजोनेंस कंडीशन। रेजोनेंस कंडीशन का मतलब क्या है? जहां पर मैक्सिमम करंट मिलेगी, क्योंकि ये हमारा हो जाएगा Z सबसे कम, तो टोटल वैल्यू आई नॉट सबसे ज्यादा, यही चाहिए हमको। और ये एक्सएल बराबर एक्ससी, ये एक्सएल है देखिए, ये एक्ससी है, तो omega L minus one upon omega C is equal to zero रख दिया, इससे सॉल्व किया तो ओमेगा की वैल्यू आ गई one upon under root L C. ये इसकी आपको एंगुलर फ्रीक्वेंसी भी याद रखनी है। तो ये रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी है, resonant angular frequency omega is equal to one upon under root L C. अब ओमेगा की value two pi R, two pi F रख दोगे, रख दोगे ना, मैं यहां कर सकते हैं ओमेगा की जगह two pi F, resonant frequency one upon under root L C. तो एफ आर क्या हो गया, one upon two pi under root L C. यही वैल्यू यहां लिखी है देखो। इसे एफ आर क्यों लिखा है, आर मतलब रेजोनेंट वाली फ्रीक्वेंसी। तो रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी क्या हुई, one upon two pi under root L C. और ये इंपॉर्टेंट बहुत है, आपके एग्जामिनेशंस में इस पे सवाल ववाल पूछे जाते हैं। खैर ये रेजोनेंस कंडीशन की कहानी हुई। अब ये समझ लेते हैं कि जब रेजोनेंस कंडीशन होती है तो उसकी कैरेक्टरिस्टिक क्या है, कैसा बिहेवियर शो करता है मामला। तो एक कदम और आगे बढ़ाते हैं। अब यहां देखते हैं characteristics of series resonant circuit. Resonance occurs in a series LCR circuit when XL बराबर एक्ससी, ये हम समझ गए हैं, जब एक्सएल बराबर एक्ससी होगा तभी रेजोनेंस कंडीशन बनेगी। रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी अभी देखा F R is equal to one upon two pi under root L C, ये भी हमारी समझ में आ गया है। The impedance in minimum and purely resistive, देखिए रेजोनेंस कंडीशन में एक्सएल बराबर एक्ससी होता है, इस वजह से प्योरली रेजिस्टिव सर्किट होता है ये, purely resistive circuit, purely R, यानी Z बराबर आर हो जाएगा यहां। इसका बड़ा इस्तेमाल पड़ता है, ध्यान रखिएगा। At resonance condition Z is equal to R, बड़ा मजेदार कंडीशन, ठीक। The current has a maximum value of E naught upon R.
ये क्योंकि हमारा फॉर्मूला होता था I naught is equal to E naught upon Z, अब Z बराबर R है तो E not upon R, तो ये E not upon R की वैल्यू सबसे ज्यादा होती है, ये हमारी समझ में आ ही गया है। The power dissipated in the current is maximum and is equal to E square R M S upon R. भाई जितना भी पावर डिसिपेशन होगा सारे का सारा कहां जाएगा? रेजिस्टेंस पे, क्योंकि वहां तो पोटेंशियल है ही नहीं। एक्सएल एक्सी दोनों को मारे दे रहे हैं, दोनों पे पोटेंशियल होता है लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में होता है, मार देते हैं। The current in phase with the voltage और the power factor is unity. जो पावर फैक्टर होता है वो यूनिटी होता है। पावर फैक्टर किसे बोल रहे हैं? जो हम लोग कॉस फाई पकड़े हुए थे, ये आर अपॉन जेड होता है। देखिए अब रेजोनेंस कंडीशन में जेड बराबर आर, तो ये आर बाई are आ गया which is 1। ये है पावर फैक्टर, तो पावर फैक्टर 1 हो जाता है। और कॉस फाई बराबर अगर 1 हुआ तो फाई बराबर कितना हुआ? 0। यही लिखा कि जो फेज डिफरेंस हो जाएगा वो 0, यानी प्योरली रेजिस्टिव सर्किट है ही, तो V और I एक ही डायरेक्शन में है, there is no phase at all. ये भी बात समझ में आ जाती है अपने। और देखते हैं कुछ कंडीशन जिसे पूरी अच्छे से बात समझ लें। Series resonance can occur at all values of resistance R. किसी भी आर की वैल्यू के लिए आप रेजोनेंस करा सकते हैं, एलओसी एडजस्ट कर दीजिए, रेजोनेंस हो जाएगा, क्योंकि ये आप जानते ही फ्रीक्वेंसी इसकी one upon two pi under root L C. The voltage across R is equal to the applied EMF. जो वोल्टेज अक्रॉस आर है वो अप्लाइड ईएमएफ के बराबर होता है, क्योंकि वीएल वीसी एक दूसरे को मारे रहते हैं। The voltage across L and C are equal and have a phase difference of 180 degree, so their resultant is zero. यही बातचीत तुम लोग करते आ रहे हैं कि जो VL है और VC दोनों एक दूसरे के अपोजिट होते हैं, 180 डिग्री का एंगल बनता है, तो दोनों के ऊपर जो वोल्टेज रहता है जो हम अप्लाई करते हैं उससे ज्यादा वोल्टेज होता है, लेकिन वो दोनों एक दूसरे के विपरीत होते हैं तो किल कर देते हैं, मार देते हैं। The voltage across L and C are very high, ये देखिए लिखा है, as compared to the applied voltage. Hence a series LCR circuit is used to obtain a large magnification of AC voltage. यहां पर ये ध्यान रखिएगा, ये मत बोल दीजिएगा कि सीरीज एलसीआर में L के ऊपर या C के ऊपर वोल्टेज ही जीरो होता है, ये नहीं बोलना है। वोल्टेज होता है और जो आपने अप्लाई किया उससे ज्यादा होता है, लेकिन दोनों का विपरीत दिशा में होता है, इसलिए वो एक दूसरे को किल कर देते हैं, मार देते हैं, नेट इफेक्ट जीरो मिलता है। ऐसा नहीं समझना है कि VL is zero, VL is not zero, VL is has a good value, VC is not zero, VC is a very good value. तो VL VC जब इक्वल हो जाएंगे अपोजिट डायरेक्शन में तो VL minus VC is equal to zero. उम्मीद है मैं अपनी बात पूरी तरह से आपको समझा पा रहा हूं। The series resonant circuit is also called an acceptor circuit.
कई सारी फ्रीक्वेंसी देते हैं, जो रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी होती है उसी पे मैक्सिमम करंट मिलती है। अब इसको ऐसे भी समझ लीजिए जैसे आजकल तो एफएम का जमाना है, लेकिन आपने शायद पुराना रेडियो देखा होगा। एफएम में भी वही लॉजिक लगता है, लेकिन रेडियो में अगर सिग्नल मिलाने के लिए ना पहले उसकी सुई घुमाई जाती थी मैनुअली, एक नॉब लगी रहती थी, उसको घुमाओ और एक जैसे ही वो एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पे आके अटैच होती थी वहां पे वो बजने लगता था रेडियो बढ़िया बढ़िया तरीके से, तो ट्यूनिंग हो जाती थी, क्योंकि जो सर्किट आपने रेजोनेंट सर्किट बना रखा है रेडियो के रूप में, ट्रांजिस्टर के रूप में, उसमें एलसी लगा के बैठे हुए हैं, आर भी है, उसको ऐसा एडजस्ट जब करते हैं कि जो प्रसारण का फ्रीक्वेंसी है, मतलब जो ट्रांसमिशन हो रहा है रेडियो स्टेशन से, वो आपके तक तो पहुंच ही रहा है, लेकिन जैसे ही आपने अपना फ्रीक्वेंसी उसके बराबर किया, रेजोनेंस हो गया, और रेजोनेंस में करंट की वैल्यू हाई हो गई और आपका धमाधम बजने लगा। यही देखिए उसमें होता है एफएम में भी कि 93.5 या जो भी अब बज रहा है उस पर आप ले जाते हैं तो धमाकेदार आवाज आती है, क्योंकि वो जो सिग्नल्स मिल रहे हैं उसी फ्रीक्वेंसी को वो एक्सेप्ट करता है जो एफआर के बराबर हो, बाकी को नहीं एक्सेप्ट करता, इसीलिए रेडियो बजता, वरना सिग्नल तो सारे स्टेशनों के एक साथ है। भाई मोबाइल आप लेके घूमते हैं तो सिग्नल तो सबके मिल रहे हैं, लेकिन जो आपको फोन लगाएगा तभी घंटी बजेगी, क्योंकि उसे ही अचीव कर लेता है वो। वो तो एलसी ऑसिलेशन सर्किट पे काम करता है, लेकिन आप समझ पा रहे होंगे मेरी बात कि रेडियो लेके बैठे, प्रसारण आ रहा, सारी वेव्स हैं, लेकिन वो कौन सा स्टेशन बजना है वो जैसे एफआर सेट करते हैं काम हो जाता है। अब इसी की चर्चा आगे बढ़ाते हैं हम लोग। होता क्या है, quality factor of resonance, Q factor बोलते हैं, शार्पनेस ऑफ रेजोनेंस या क्यू फैक्टर, क्वालिटी फैक्टर। अब मान लीजिए कोई आवाज आप रेडियो पे सुन रहे हैं, उसमें घसड़ पसड़ और भी सुनाने लगे। पहले तो दो दो स्टेशन पकड़ लेता था रेडियो, अब तो खैर एफएम में काफी बैंडविड्थ अलग रहती है तो दो दो नॉर्मली नहीं पकड़ता है, लेकिन डिस्टर्बेंस आ सकता है, आपने देखा होगा। तो ऐसा रेजोनेंस हो कि आपको रेडियो में धमाकेदार बढ़िया आवाज सुनाई पड़े, स्टीरियोफोनिक, है ना, तो वो उसे बोलेंगे उसका क्वालिटी फैक्टर काफी अच्छा है। यही होता है क्वालिटी फैक्टर। अब फिजिक्स की भाषा में उस क्वालिटी फैक्टर का क्या फॉर्मूला है, समझ पे आए ना, शार्पनेस ऑफ रेजोनेंस। तो क्यू को लिखते हैं omega R upon omega two minus one या omega R upon two delta omega, इसे बोलते हैं बैंडविड्थ। ये है रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी अपॉन बैंडविड्थ। कई तरह की डेफिनेशंस हैं, उनमें से एक डेफिनेशन ये भी है। ये बैंडविड्थ कहां से आ रही है, देखिए जो रेजोनेंस हमारा होता है, यहां देखिए इसमें मान लीजिए रेजोनेंस हो रहा है एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी पे, जो ओमेगा आर है, एंगुलर फ्रीक्वेंसी है जहां पर रेजोनेंस हो रहा है, खूब करंट की वैल्यू बट पीक मिल रही है, ये करंट की वैल्यू आई नॉट.
अब क्या करते हैं कि जहां पर हमें करंट की value E naught upon root two R मिलती है, ये देख पा रहे हैं ना, I naught upon root two कह लीजिए, यहां पर I naught upon root two जहां वैल्यू मिलती है वहां पर एक ऐसे खींचते लाइन, ये दो पॉइंट मिल जाते हैं। इस वाली पहली फ्रीक्वेंसी को ओमेगा वन, इसके बाजू वाली को ओमेगा टू बोलते हैं, और इसके बीच के गैप को हम बोलते हैं बैंडविड्थ, क्योंकि एक सेंटर से अगर नापेंगे इसे तो डेल्टा ओमेगा ये है, this is delta omega, और यही डेल्टा ओमेगा ये है। तो जो बैंडविड्थ है वो टू डेल्टा ओमेगा हो जाती है बैंडविड्थ। तो इस बैंडविड्थ को हम जितना, देखिए इस बैंडविड्थ को हम जितना कम करेंगे उतना हमें क्वालिटी रेजोनेंस मिलेगा, क्वालिटी बढ़ जाती है। लेकिन बहुत ज़्यादा बैंडविड्थ कम कर देने पे समस्याएं भी आ जाती हैं, इसलिए हम इसी हिसाब से जो एक स्टैंडर्ड है उसके हिसाब से काम किया जाता है। तो इस फार्मूले को याद रखिए, ये फार्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। इस जब भी क्वालिटी फैक्टर की बात करें इस पे ही सवाल आएगा, one upon R under root L upon C. इस फॉर्मूले को जरूर ध्यान रखें, सवाल इसी पे आपका बनना है। चलिए एक कदम और बढ़ाते हैं आगे। बाकी क्या होता है मैंने आपको थोड़ा समझाया, ये वही बातें लिखी हैं। Expression for quality factor, this is very important. जब भी सवाल आपको मिलेगा बोर्ड एग्जामिनेशन में इसी फॉर्मूले को इस्तेमाल कराएगा। क्वालिटी फैक्टर ज्यादा होने का मतलब रेजोनेंस की क्वालिटी शानदार है, <laughs> क्वालिटी फैक्टर नामी है तो बात। और क्वालिटी फैक्टर अगर पुअर हो गया तो आप जान ही रहे हैं दिक्कत हो जाएगी, मतलब साफ आवाज नहीं आएगी। अब tuning of a radio receiver, ये तो मैंने आपको समझा दिया अभी कहानी एग्जांपल देके। तो ये जो रेडियो रेडियो रिसीवर आप लेके रखते हैं उसमें आप फ्रीक्वेंसी सेट करते हैं और सिग्नल आ रहा है, जैसे ही रेजोनेंस वाली फ्रीक्वेंसी मैच कर जाती है आने वाले सिग्नल से, वो फ्रीक्वेंसी एक्सेप्ट कर लेती है, आई नॉट की वैल्यू हाई हो जाती है। ये रेडियो बजने का पूरा कार्यक्रम है। या आज के ज़माने में कार में जब जाते होंगे तो एफएम सुनते होंगे तब ये कहानी है, या घर पे रेडियो सुनते हो तब भी ये कहानी लगती है। घर पे आजकल रेडियो पता नहीं कितने लोग सुन पा रहे हैं, मुझे नहीं मालूम, लेकिन कारों में तो एफएम बजता रहता है। खैर, एक सवाल आ गया है, इस सवाल को कर लेते हैं। डिटरमाइन द इंपिडेंस, जेड की बात कर रहा है सीरीज एलसीआर सर्किट में, if the reactance of C and L are ढाई सौ ओम एंड दो सौ बीस ओम एंड आर भी दे रखा है, तो हमको बड़ी सारी वैल्यूज दी हैं। एक्ससी की वैल्यू दे रखी है ढाई सौ ओम और एक्सएल दे रखा है दो सौ बीस ओम और आर भी दे रखा है जो कि है फोर्टी ओम। तो इंपिडेंस बहुत प्रेम से आ जाएगा। तो in series एल सी आर, तो जेड की वैल्यू क्या बनी, under root R square plus X, जो बड़ा है बड़े में से छोटा घटा देना है, यानी कौन सा बड़ा, एक्सी, तो मैं एक्सी माइनस एक्सएल लिख देता हूं, डिफरेंस लेना रहता है, कोई फर्क नहीं है। तो अंडर रूट आर की वैल्यू है तो 40 का स्क्वायर और एक्सी है 250 माइनस 220 का स्क्वायर, तो ये बना 1600 और यहां आ गया कितना 30 यानी 900। इसको निकालेंगे तो वैल्यू आ जाएगी 50 ओम। इस तरह से ये देखिए आंसर आ गया आपका बड़े आसानी से। तो नोट कर लीजिए, अगला सवाल भी देखेंगे हम लोग। तो मैं हट जाता हूं, स्क्रीनशॉट या जो भी तरीका अपनाना चाहते हैं वो अपना सकते हैं। आइए चलते हैं अगली स्लाइड पे। तो ये एक क्वेश्चन न्यूमेरिकल और है, इसको भी करने का प्रयास करेंगे। ए पॉइंट थ्री हेनरी इंडक्टर, ये एल की वैल्यू दे रखी है यहां पर, मैं यहां कहीं लिख लूं क्या, एल हो गया 0.3 हेनरी, सी दिया है 60 माइक्रोफैरेड, 60 इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स फैरेड, साथ में आर देखते हैं 50 ohm. Resistor R connected in series with a 120 volt supply, ये आरएमएस वैल्यू दे रखी है, तो वी आरएमएस 120 वोल्ट और 60 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी है। इतना डाटा हमें दिया है, पूछ क्या रहा है ये देख लेते हैं, बड़े प्रेम से होगा सवाल। Calculate impedance of the circuit, तो इंपीडेंस ऑफ द सर्किट निकालने के लिए आपको निकालना पड़ता है आर स्क्वायर जो कि पता है, और एक्सएल माइनस एक्सी का होल, यानी एक्सएल एक्सी पता होना चाहिए। तो शुरुआत करते हैं, पहले एक्सएल निकालते हैं, यही लिख लेते हैं। एक्सएल का मतलब हो जाएगा ओमेगा एल, यानी टू पाई एफ एल। तो वैल्यू डालिए two into three point one four, frequency कितनी है 60 है, तो 60 और एल कितनी है 0.3, तो वैल्यू आ गई 113.04 ओम। ये आपका निकल आया एक्सएल। इसी तरीके से निकालेंगे हम लोग एक्सी। आइए एक्सी निकालते हैं। तो एक्सी का मतलब होता है वन अपॉन ओमेगा सी, ये सब आप याद कर लीजिएगा, वैसे कोई बड़ी बात नहीं है। Two pi F C, one upon two into three point one four into sixty, और रही सी की बात 60 माइक्रोफैरेड, तो 60 इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स, सॉल्व करेंगे 44.23 ओम। ठीक, अब ये और यहाँ पे एक्सएल माइनस एक्सी चाहिए तो एक्सएल माइनस एक्सी भी कर लो, तो 113.04 माइनस 44.23 और इसकी जो वैल्यू होगी 68.81 ओम। अब इंपिडेंस Z निकालना बहुत आसान हो गया। मैं कलर थोड़ा बदल लेता हूं। तो Z की वैल्यू देखिए आ गई अब, ये फॉर्मूले, ये फॉर्मूला इस्तेमाल कर रहे हैं तो आर स्क्वायर, आर था हमारा 50 ओम और एक्सएल माइनस एक्ससी है 68.81 का होल स्क्वायर। अब इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो करीब करीब ये आ जाएगा 85 ओम। तो ये पहला आंसर आ गया आपका 85 ओम। अभी मैं हटूंगा तो आप नोट कर लीजिएगा। तो current flowing in the circuit, current कितनी जा रही है, तो करंट के लिए I R M S निकालनी है, वाइट कलर यूज करते हैं। तो सेकंड पार्ट में पूछ रहा है current in the circuit I R M S. I R M S का मतलब क्या है, E R M S upon Z. E R M S दिया था 120 वोल्ट और जेड हम निकाल चुके हैं 85, तो 1.41 एम्पियर, ये आपका आंसर आ गया। मैं हट जाता हूं, ऊपर से सवाल दिखाता हूं, ध्यान से देख लीजिए, ये सब सवाल आ जाएंगे तो बढ़िया आपका पेपर शानदार सौ में सौ वाला हो जाएगा। ये आ गया क्वेश्चन, तो ये आप नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए या जो भी, अ, प्रोसेस आपके लिए सुटेबल है उसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो इसको थोड़ा ऊपर भी कर देते हैं, पूरी बात दिख जाए आपको, तो दिख गई होगी। अब चलिए फटाक से चलते हैं आगे पे, पावर डिस्कशन पे। तो ये रही हमारी power in an AC circuit. AC circuit में पावर कितनी रहेगी, तो पावर का फॉर्मूला देखिए, ध्यान रखिए, E R M S, I R M S, cos phi. Average power की हम बात कर रहे हैं, this is an average power. Instantaneous power की बात करेंगे तो P is equal to V I लिख के काम करना पड़ेगा, वो लंबा कहानी हो जाएगी। एवरेज पावर ही आपसे पूछा जाता है, तो P average क्या है, V R M S into I R M S और पावर फैक्टर के साथ मल्टीप्लाई किया है, और कॉस फाई को आप लिख सकते हैं आर बाई जेड, तो ये आप जेड करके मेंशन कर सकते हैं। ये सीरीज एलसीआर सर्किट के लिए है पी एवरेज। अगला आगे देखते हैं कुछ स्पेशल केसेस। तो स्पेशल केसेस में प्योर रेजिस्टिव सर्किट अगर है तो हम जानते हैं प्योर रेजिस्टिव सर्किट में कॉस फाई की वैल्यू 1 होती है, power factor cos phi R by Z और जेड बराबर आर, ये हम प-, अभी पढ़ चुके हैं। तो रेजिस्टिव सर्किट में पावर फैक्टर होता है 1, तो पी एवरेज क्या हो गया, ये कॉस फाई हो गया 1, तो E R M S into I R M S, ये इसका आंसर हो गया। और I R M S को E R M S upon R करोगे तो ई आर एम एस का स्क्वायर अपॉन are, ये वैल्यू बन गई। देखिए अगर अब हम निकालते हैं average power in inductive circuit in capacitive circuit, उन दोनों में ही शून्य हो जाएगा ये। जानते हैं क्यों? क्योंकि प्योर इंडक्टिव सर्किट के अंदर फाई की वैल्यू होती है पाई बाई टू। ये प्योर रेजिस्टिव सर्किट है, ये प्योर इंडक्टिव है और ये प्योर कैपेसिटिव है। इसमें फाई होता है पाई बाई टू, करंट और वोल्टेज के बीच में, तो जहां कॉस पाई बाई टू रखेंगे शून्य आ जाएगा। तो average power consumption in pure inductive circuit और pure capacitive circuit will be zero. और ये प्योर कैपेसिटिव है, यहां भी फाई की value minus pi by two value put की, ये भी जीरो आ गया। तो हमेशा ये ध्यान रखिएगा कि पावर कंजम्पशन जो है वो प्योर रेजिस्टिव सर्किट में या रेजिस्टेंस पर ही होने वाला है, क्योंकि इंडक्टिव और कैपेसिटिव सर्किट कोई पावर नहीं लेते, क्योंकि फाई की वैल्यू पाई बाई टू होती है, एक में पाई बाई टू, एक में माइनस पाई बाई टू। अब देखिए सीरीज एलसीआर सर्किट के अंदर, सीरीज एलसीआर सर्किट में पी एवरेज की वैल्यू हो जाएगी ये फॉर्मूला, और फाई की वैल्यू क्या होती है, tan inverse XL minus XC upon R, या cos phi is equal to R by Z, वो तो लगा ही सकते हैं। ये कहानी क्या है, फाई का value. Power dissipation at resonance in LCR circuit, जब रेजोनेंस कंडीशन होती है तो आर बराबर जेड हो जाता है और फाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आर जेड, फाई की वैल्यू शून्य, पावर फैक्टर वन, तो ये हो गया फाई जीरो कॉस फाई वन। कहां पर, रेजोनेंस की कंडीशन पर। ध्यान रखिएगा रेजोनेंस कंडीशन में जेड बराबर आर होता है और कॉस फाई की वैल्यू वन होती है और फाई की वैल्यू जीरो होती है, ये सब हमने बताया है। तो पी एवरेज क्या आ जाएगा, E R M S into I R M S. और जो वोल्टेज, मतलब वोल्टेज जा भी रहा है सीरीज एलसीआर में केवल रेजिस्टेंस के ऊपर ही पावर खर्चा होती है, एक्सेल मतलब इंडक्टिव पर या कैपेसिटिव पर कोई पावर खर्चा नहीं होगी। पावर फैक्टर की बात करें तो पावर फैक्टर पे भी सवाल बनते हैं। जो पावर फैक्टर किसे बोलते हैं, कॉस फाई को, जो हम लोग इस्तेमाल करते आ रहे हैं, this is known as a power factor. तो पी एवरेज में देखिए वैल्यू लिखी, पावर फैक्टर हो गया cos phi R by Z और पूरी बात लिखी हुई है। तो प्योरली इंडक्टिव कैपेसिटिव सर्किट में फाई नाइनटी है, power factor zero, purely resistive circuit में फाई is equal to zero तो पावर फैक्टर वन, और इसी तरीके से बाकी में। तो आप पावर फैक्टर की कहीं भी चर्चा हो तो इसको इस तरह हैंडल कर सकते हैं। वॉटलेस करंट, देखिए वॉटलेस करंट क्या होता है। वॉटलेस करंट में करंट तो रहती है लेकिन उसका पी एवरेज शून्य होता है, इसी को बोलते हैं wattless current. The current in an AC circuit is said to be wattless if the average power consumed in the circuit is zero. यानी जो पी एवरेज आप निकाल रहे हैं E R M S into I R M S into cos phi. तो एवरेज पावर कंजम्पशन जीरो है तो कॉस फाई की वैल्यू कॉस फाई शून्य होना चाहिए। तो ऐसी करंट जहां कॉस फाई शून्य हो जाए पावर फैक्टर, तो ये क्या बन जाएगा, पी एवरेज। पावर हमारी जीरो हो जाएगी जबकि करंट मौजूद है। इसी को बोलते हैं वॉटलेस करंट, मतलब पी जीरो है लेकिन करंट है, वॉटलेस करंट। और इसी को समझने के लिए देखिए यहां पर ये वैल्यू समझाई गई है कि एक ये I R M S value current की वैल्यू है और यहां पर ई आर एम एस है। अब यहां पर ई I R M S के दो कंपोनेंट ले लेते हैं, फाई एंगल के फेज में I R M S cos phi और इधर वाला आ जाता है I R M S sine phi. इस वाली करंट को I R M S sine phi को हम बोलते हैं वॉटलेस करंट, क्योंकि ये इस ई आर एम एस से 90 डिग्री का फेज एंगल बना रही है। तो यहां पर, यहां पर पावर कंजम्पशन शून्य हो जाता है इस करंट की वजह से, क्योंकि I R M S cos sine phi के ई आर एम एस से 90 डिग्री एंगल बना रही। तो this I R M S sine phi is the wattless current. Current है लेकिन एवरेज पावर कंजम्पशन जीरो है। कुछ अंदाजा लगा होगा इससे, ये फेजर डायग्राम है किसका, वॉटलेस करंट को समझाने के लिए कि भाई ई आर एम एस इधर है, I R M S इधर है, I R M S के दो कंपोनेंट ले लिए, ये I R M S cos phi तो कुछ कंट्रीब्यूट करेगा पावर में। यहां पावर निकालने जाएंगे कि करंट की वैल्यू ई के परपेंडिकुलर है, तो दोनों में फेज डिफरेंस 90 है, power will be zero but there is a value of current, तो इसलिए वॉटलेस करंट ये बन जाता है। कुछ बातें और, average power associated with a pure resistor. Pure resistor अगर है तो फाई की वैल्यू शून्य है, उस दशा में P average V naught I naught upon root two root two आ जाएगा, क्योंकि आप जानते हैं कि अगर फाई हमारा शून्य है, प्योर रेजिस्टर है, तो कॉस फाई होता है वन। तो जो हमारा पी एवरेज हम निकालेंगे, जो E R M S into I R M S और कॉस फाई होता है, तो ये कॉस फाई की वैल्यू वन हो गई, तो ये हो गया E R M S into I R M S. और इसी को चाहें तो आप नॉट के फॉर्म में लिखना चाहें तो E naught upon root two into I naught upon root two लिख सकते हैं आप। क्या आप समझ पाए हैं? बाकी वी आर एम एस में I R M S को चेंज करोगे तो V square R M S upon R मिल जाएगा। तो ये तीनों जो फॉर्मेट है आप उसको याद कर सकते हो। अगली बात करते हैं बेटा, energy and average power associated with pure inductor. Pure inductor में आपको क्या होगा कि average power will be zero, यहां ये लिखा हुआ है, क्योंकि दोनों में फाई हम देख चुके थे कि प्योर अगर हमारा प्योर इंडक्टर है तो फाई की वैल्यू उसमें क्या होती है, 90 डिग्री। उस वजह से पावर कंजम्पशन तो जीरो है। एनर्जी की कहानी क्या रहती है, देखिए, the energy is stored as the magnetic field energy U in the inductor. Inductor के अंदर ये जो मैग्नेटिक फील्ड के फॉर्म में एनर्जी स्टोर होती है उसकी वैल्यू होती है U is equal to half L I naught का स्क्वायर। तो एनर्जी स्टोर उसके अंदर रहती है, किसमें, इंडक्टर के अंदर। अब इसी तरह कैपेसिटर की बात कर लें तो average power dissipated per cycle in an inductor is zero. ये खैर वहां पे लिख ही दिया था, ये समझ में आ रहा है, इसको याद रखिएगा, पूछा जा सकता है per cycle P average will be zero. अब ये कैपेसिटर सर्किट, कैपेसिटर की बात करते हैं, यहां भी फाई की वैल्यू समझ लीजिए माइनस पाई बाई टू अगर आप ले रहे हैं तो P average will be zero, हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। लेकिन कैपेसिटर के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह, इलेक्ट्रिक फील्ड के फॉर्म में एनर्जी स्टोर होती है और वो कितनी होती है ये चैप्टर टू में ही पढ़ चुके थे, U is equal to half C V square, ये इसकी बात कहता है। अब फिर अगेन वही बात कर देगा कि over the cycle power consumption is zero in capacitive circuit, the average power dissipated per cycle in a capacitor is zero. ये कहानी इसकी बन गई। ले देखिए एक कदम और आगे बढ़ाते हैं और जहां तक न्यूमेरिकल होगा ये इस न्यूमेरिकल को सॉल्व करते हैं। A capacitor and a resistor are connected in series with an AC source. देखिए ये एक रेजिस्टर है और ये कैपेसिटर है और एक एसी सोर्स से ये जुड़ा हुआ है। ऐसे डायग्राम बना लीजिए, ज्यादा दिखाई पड़ेगा आपको। If the potential difference across C R, C के अगेंस्ट में जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो 120 वोल्ट है और आर में 90 वोल्ट है, वी आर बराबर 90 volt respectively, and if the RMS current of the circuit is 3 ampere, जो करंट है इसमें वो ई आर एम एस की वैल्यू दे रखी है जो कि 3 एम्पियर है, हाँ, ई आर एम एस नहीं I R M S current है। Calculate the impedance and power factor of the circuit. तो इंपीडेंस निकालने के लिए हमें निकालना होगा Z, और Z निकालने के लिए क्या करना होगा, अगर हम चाहें तो उसको लिख सकते हैं E R M S upon I R M S. हमारे पास I R M S तो मौजूद है, ई आर एम एस नहीं है हमारे पास, तो ई आर एम एस निकाल लेंगे कैसे, इनको आपस में वेक्टोरली जोड़कर। अब हमको ये पता है कि कैपेसिटर और रेजिस्टेंस वाला जो सर्किट रहता है इसमें तो आई और आर एक ही डायरेक्शन में रहती है, लेकिन इसमें आई अगर इधर रहता है तो वोल्टेज लैग करता है 90 डिग्री से, तो इस वाले वोल्टेज इस वाले वोल्टेज में 90 डिग्री का एंगल बन गया। और मैंने पहले भी समझा रखा है कि इसके लिए जो वोल्टेज होगा ई आर एम एस वो क्या हो जाएगा, अंडर रूट परपेंडिकुलर है दोनों, तो वी आर का स्क्वायर प्लस वी सी का स्क्वायर। सीधे मत जोड़ देना V one plus V two, क्योंकि एक फेज में नहीं है, गलत हो जाएगा वरना आपका। ये ध्यान रखना, डीसी में जैसे जोड़ते थे। अब यहां पर 90 का स्क्वायर और 120 का स्क्वायर, इसको सॉल्व करोगे तो 150 वोल्ट आ जाएगा। ये 150 वोल्ट क्या आया, ई आर एम एस। अब ये Z आप निकाल लीजिए इससे, इसका ही इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ई आर एम एस आ गया 150 वोल्ट और I R M S दे रखा 3, तो ये वैल्यू हो गई 50 ओम। ये इंपीडेंस आ गया Z। Z क्या होता है, इंपीडेंस होता है। फिर power factor of this circuit, तो पावर फैक्टर होता है कॉस फाई, ये है हमारा कॉस फाई, जिसकी वैल्यू हो जाएगी कितनी, आर अपॉन जेड भी करके निकाला, आर तो यहां पता नहीं है लेकिन, तो हम लोग कौन सा फॉर्मूला लगा देंगे कॉस फाई के लिए, वी आर अपॉन, देखिए ये आर अपॉन जेड और इसी डायरेक्शन में वोल्टेज, तो इसको लिख सकते हो वी आर अपॉन, याद रखने के लिए E R M S. We are हमको पता है 90 volt, E R M S 150 volt, तो वैल्यू कितनी आ गई 0.6, ये आंसर आ गया। ये सारी बात बिल्कुल लय में बहुत आसानी से होती है, इसीलिए बता रहा हूं। तो इसको आप नोट कर लीजिए और इसके बाद एक सवाल और लगाते हैं हम लोग। आइए, नोट कर लिया होगा मेरे ख्याल से अब तक आपने। एक न्यूमेरिकल और लगाते हैं जिससे क्लैरिटी आपकी बनती चली जाए। एन अल्टरनेटिंग वोल्टेज ई एक फॉर्मूले के फॉर्म में दे रखा है, बहुत आसान होता है करना। मैं इधर ही लिख लूं क्या, ऐसे इधर लिख देता हूं, 200 साइन 300 टी, कंपेयर करेंगे E is equal to E naught sine omega T से, स्टैंडर्ड इक्वेशन जो होती है। Across series combination of R दे रखा है 10 और एंड इंडक्टर ऑफ 800 मिली हेनरी, तो L की वैल्यू दे रखी है इतनी। चलिए बात को शुरू करते हैं। तो यहां पर E नॉट देखिए कितना आ गया, E naught is equal to 200 और ओमेगा कितना आ गया 300 रेडियन पर सेकेंड। इंपीडेंस निकालने गए, इंपीडेंस जो कि है Z के बराबर under root R square plus XL का स्क्वायर।
एल आर सर्किट है तो यहाँ पर वैल्यू क्या बनाई, 10 का स्क्वायर, ये 10 ओम है, 10 का स्क्वायर और एक्सएल का मतलब हो गया ओमेगा स्क्वायर एल स्क्वायर। एक कदम और आगे लेके चलते हैं, 10 का स्क्वायर, ओमेगा यहां से पकड़ा था 300, तो ये रहा 300 का स्क्वायर और एल है हमारा 800, कहां गया 800 मिली हेनरी, तो मिली हेनरी में है तो 800 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री का होल स्क्वायर। इसको जब सॉल्व करोगे पूरी z की वैल्यू, तो हमारी z की वैल्यू आ जाएगी 240.2 ओम। Z निकल आया पहला। अब दूसरे में लिखा peak, peak value of current in the circuit, तो पीक वैल्यू ऑफ करंट का मतलब आई नॉट, तो ये हो जाएगा E naught upon Z. E naught कितना है, ई नॉट है 200, वो लिखा है 200 वोल्ट अपॉन जेड यानी 240.2 ओम, तो वैल्यू आ गई 0.832 एम्पियर। ये एक और आंसर आ गया। Number 3, power factor of the circuit, तो पावर फैक्टर होता है cos phi, cos phi is equal to R upon Z. R की वैल्यू कितनी, 10 ओम, जेड कितना 240.2, वैल्यू आ गई 0.041, आंसर आ गया ये। इस तरह से ये सवाल मैं सामने से हट जाता हूं, नोट कर लीजिए। ऐसे ही सवाल लगाने अगर आपको आ जाएंगे तो कोई परेशानी आपको नहीं होगी। चलिए इसको नोट करिए, फिर आगे की चर्चा करते हैं। तो 2-3 सेकंड में आप नोट कर लिए होंगे, एक कदम और आगे बढ़ाते हैं हम लोग। आइए, अब हमारा एक शानदार टॉपिक शुरू होता है, ट्रांसफार्मर। इस पे भी सवाल गाहे बिगाहे बनते हैं, है बहुत सरल। ट्रांसफार्मर आपकी कॉलोनी में लगा हुआ दिखेगा, यहां तक कि आपके पास बहुत सारे अप्लायंसेज होंगे, वहां उसके अंदर भी कंप्यूटर है और ट्रांजिस्टर, बहुत जगह आपको ट्रांसफार्मर लगे हुए दिखेंगे, छोटे रहते हैं, कॉलोनी में तो बड़े वाले रहते हैं। ट्रांसफार्मर क्या करता है? ट्रांसफार्मर इनपुट वोल्टेज को बढ़ाने की ताकत रखता है और बढ़े हुए वोल्टेज को घटाने की ताकत रखता है। यानी आप वोल्टेज को बढ़ा सकते हैं या वोल्टेज को घटा सकते हैं। जिस ट्रांसफार्मर से वोल्टेज को बढ़ाते हैं उसको बोलते हैं स्टेप अप ट्रांसफार्मर, जिससे हम वोल्टेज को घटाते हैं उसको बोलते हैं स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर। ये म्यूचुअल इंडक्शन के प्रिंसिपल पे काम करता है। खैर सारी बातें लिखी हुई हैं, मैं बताता भी जाऊंगा। तो ये transformer is an electrical device for converting a alternating current at low voltage into that at high voltage और वाइस वर्सा।
तो देखिए वी को चेंज कर रहा है तो आई भी चेंज हो जाएगी, वी चेंज तो I change, power तो input, input is equal to output power same रख रहे हैं। तो आपका जो ट्रांसफार्मर है वोल्टेज भी बदलने के काम आ रहा है और करंट भी बदलने के काम आ रहा है, क्योंकि P is equal to V I formula लगाते हैं। इनपुट अगर ये 100% एफिशिएंट माने तो इनपुट वोल्टेज बराबर आउटपुट वोल्टेज, तो ये P fix है, तो V बढ़ा रहा है तो I घटा रहा होगा, और V घटा रहा है तो I बढ़ा रहा होगा, तो ये V और I को चेंज कर सकता है। वोल्टेज अगर आप बढ़ा रहे हैं तो स्टेप अप, तो स्टेप अप, और वोल्टेज को अगर घटा रहे हैं तो स्टेप डाउन होगा। ये देखिए यहाँ पे इसे बोलते हैं प्राइमरी कॉइल, इसे बोलते हैं सेकेंडरी कॉइल, यहाँ बना हुआ है। और लैमिनेटेड आयरन कोर के ऊपर इसको लपेटा जाता है। लैमिनेटेड आयरन कोर एक ब्लॉक नहीं लेते, काट काट के लेते हैं, जिससे एडी करंट्स कम बने, वरना एडी करंट ज्यादा बनेगी तो पावर लॉस यही हो जाएगा। खैर लैमिनेटेड आयरन कोर समझ रहे होंगे, जैसे स्लाइसेस रहती हैं उनको वार्निश में डुबो के बनाते हैं। खैर वन शॉट के लिए इतना काफी है, वरना डिटेल पूरी चर्चा करनी पड़ जाएगी। खैर आप समझ पा रहे होंगे, फिर भी अंदाजा आपको समझ में आ रहा होगा। अब यहां पर जो प्रिंसिपल है ये म्यूचुअल इंडक्शन के प्रिंसिपल पे काम करता है। इस प्राइमरी में जो Alternating Current कर देते हैं तो करंट की वजह से यहां पर मैग्नेटिक फील्ड बनता है, वो होने वाला चेंज इसमें जो एसोसिएटेड फ्लक्स है इसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड का वो बदलता है, और बदलने की वजह क्योंकि Alternating Current हमेशा बदलती रहती है तो इसमें पड़ने वाला इंड्यूस्ड जो फ्लक्स है वो भी बदलता रहता है और उसकी वजह से उसका हम फायदा उठा लेते हैं। तो म्यूचुअल इंडक्शन का कॉन्सेप्ट यहां लगता है, यहां लिखा हुआ है। और यहां जो रिलेशन है देखिए, जब I one की बात की जाएगी तो फर्स्ट is input, first को हम इनपुट समझेंगे हर जगह और टू को हम आउटपुट समझेंगे। तो ये इनपुट करंट है, ये आउटपुट करंट, तो I one upon I two is equal to E two upon E one, और ये नंबर ऑफ टर्न्स हैं N two upon N one. इस रिलेशनशिप को याद करके रखें। जो स्टेप अप ट्रांसफार्मर होते हैं जिसमें वोल्टेज बढ़ाना होता है उसमें सेकेंडरी में हम लोग ज्यादा टर्निंग बढ़ा देते हैं। आप देख रहे हैं ना ये रिलेशन E to N to के प्रोपोर्शनल है ई वन एन वन के, तो जिस तरफ का हमें वोल्टेज बढ़ाना है उधर नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ा देते हैं। इनपुट कम है, आउटपुट ज्यादा लेना तो ज्यादा टर्न्स दे दिए। अगर ये ज्यादा है कम करना है तो इधर टर्न्स ज्यादा है इधर कम कर दो, कम हो जाएगा। इनपुट आउटपुट, जिधर आप ज्यादा टर्न्स देंगे वहां का पोटेंशियल बढ़ा मिलेगा, जहां टर्न्स कम रहेंगे वहां घटा मिलेगा। एफिशिएंसी की बात करें तो power output upon power input into hundred percent, ये एफिशिएंसी ऑफ ट्रांसफार्मर है। जब तक ना बोला जाए तब तक हम ये मान के चलेंगे कि input power is equal to output power. जब एफिशिएंसी बोल देंगे तो उतनी घटोत्तरी हो जाएगी या जैसे भी बनेगी बात बनाई जाएगी। खैर अगली बात करते हैं ट्रांसफार्मर के अंदर कई तरह के लॉसेज होते हैं, ये आपसे पूछे भी कभी-कभी जाते हैं। आप कई बार ट्रांसफार्मर के नीचे खड़े हो जाएंगे, कभी ऐसे ना खड़े होइएगा, लेकिन थोड़ी देर के लिए अगर टेस्टिंग करनी हो तो एक हमिंग साउंड भी दिखाई पड़ती है, हम्म, ऐसी आवाज आती दिखेगी ट्रांसफार्मर के पास से निकलेंगे, बाजू से निकलेंगे तो भी हम्म, ऐसी, वो हमिंग लॉस होता है। खैर उसकी बात करेंगे, कई तरह के और भी लॉस हैं। एक है कॉपर लॉस। कॉपर लॉस क्या होता है? जब जो कॉपर वायर आप उस पर लपेटे रहते हैं उसमें रेजिस्टेंस की वजह से उसमें हीट पैदा होती है, वो डिसिपेट हो जाती है, तो लॉस ऑफ एनर्जी है, इसे बोलते हैं copper loss. Eddy current loss, आप फिर भी लैमिनेटेड उसकी स्लाइसेस लगाते हैं, है ना, एक ब्लॉक नहीं लेते, स्लाइसेस लगाते हैं, उसके बावजूद भी एडी करंट्स बनती हैं, भाई जीरो तो नहीं हो जाएंगी, इस वजह से एडी करंट की वजह से लॉस होता है। तीसरा नंबर हिस्टेरिसिस लॉस, जो क्योंकि वहां पर एसी करंट की वजह से मैग्नेटाइजेशन और डीमैग्नेटाइजेशन चालू रहता है, एक बार मैग्नेटाइज होता है, एक बार डीमैग्नेटाइज होता है, तो इस साइकिल में एक बार मैग्नेटाइज हुआ फिर डीमैग्नेटाइज हुआ, हमारी एनर्जी लॉस जाती है, इसको बोलते हैं हिस्टेरिसिस लॉस। तो जिसमें जिसका ज्यादा गुण होगा हिस्टेरिसिस लॉस का, उसमें ज्यादा एनर्जी वेस्ट हो जाएगी। तो जब भी ट्रांसफार्मर खरीदे जाते हैं, अ, सरकारी कंपनियां खरीदती हैं, कोई भी कंपनी खरीदती है, वो उन प्राइवेट कंपनियों को या किसी भी कंपनी को ये हिदायत देती है कि हमें हिस्टेरिसिस लॉस कम वाले चाहिए ट्रांसफार्मर, क्योंकि वेस्टेज कर देंगे एनर्जी का कोई मतलब नहीं है। मैग्नेटाइजेशन और डीमैग्नेटाइजेशन लगातार चला करता है ट्रांसफार्मर के अंदर। फ्लक्स लीकेज, अब इनपुट में जितना फ्लक्स बन रहा है प्राइमरी कॉइल में, उतना पूरा सेकेंडरी में थोड़े जा पा रहा है, तो ज्यादा फ्लक्स का लीकेज होगा तो ज्यादा एनर्जी लॉस हो जाएगी। तो ये बात भी इंपॉर्टेंट है कि प्राइमरी में बनने वाला फ्लक्स सेकेंडरी में पूरा अगर हो जाए तो बढ़िया है, कोशिश की जाती है, लेकिन हंड्रेड परसेंट नहीं बात बनती। हमिंग लॉस मैंने आपको बताया कि हम्म ऐसी आवाज आती है, इस वजह से आती है कि मैग्नेटो कंस्ट्रक्शन होता है वहां, जो मैग्नेट जो कोर है वो फैलता है, बंद होता है ऐसे ऐसे। जो कॉइल के जो आपने वायर लपेटी उसके अंदर जो डाल रखा है वो थोड़ा एक्सपैंड होता है, कम होता है, एक्सपैंड होता है, तो क्लैपिंग नुमा आवाज आती है, ऐसे ऐसे आवाज आती है, उसे बोलते हैं हमिंग लॉस। उसमें भी आपकी एनर्जी वेस्ट होती है। अब ट्रांसफार्मर के इस्तेमाल की बात की जाए तो इस्तेमाल तो आप मुझसे बढ़िया <laughs> जानते हैं। Small transformer are used in radio receivers, telephones, voltage regulators, TV we जो रेगुलेटर्स आते थे आजकल लोग कम खरीदते हैं, एसी में लगा रहता है, आपने देखा होगा। आपके यहाँ एसी अगर लगा होगा तो आपने देखा होगा वोल्टेज रेगुलेटर है, उसमें ट्रांसफार्मर लगा होता है। स्टेबलाइज्ड पावर सप्लाई में मान लीजिए आपके घर में पावर सप्लाई आ रही है, वो काफी फ्लक्चुएटिंग है, तो एक डिवाइस आती है स्टेबलाइजर के रूप में, बड़ा पूरे घर को नियंत्रित करता है, उसमें भी ट्रांसफार्मर लगा होता है। Step down transformer is used to obtaining large current for electric welding. Electric welding के लिए स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर यूज करते हैं।
और जिससे वी कम हो जाए, आई ज्यादा हो जाए, आई ज्यादा है बस काम कर लेगा, जोड़ देगा वेल्डिंग में। Step up transformer use for the production of x-ray, production of x-ray के लिए स्टेप अप ट्रांसफार्मर यूज होगा। In the transmission of electric energy from the generating stations to the consumers, तो वहां पे हम दो ट्रांसफार्मर का यूज करते हैं। ये क्या बता रहे हैं कि भाई हमें तो एनर्जी, हमारे बिजली का तार हमारे घर तक आया है, करंट हमारे घर तक आ रही है, वोल्टेज हमारे घर तक आ रहा है, लेकिन बन रही बिजली कहीं और, जहां पे आप है उससे 300 किलोमीटर दूर, 500 किलोमीटर दूर, तो वहां से यहां तक लाने के लिए क्या विधि यूज की जाती है, आप ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल करते हैं। देखिए मैं बता दूं, अगली स्लाइड में इसका जिक्र है तो मैं यही बता देता हूं आपको कि जो मान लीजिए पावर स्टेशन है ना, ये मान लीजिए एक मैंने ऐसे दिखा दिया कि ये पावर स्टेशन, पावर स्टेशन, तो पावर जनरेट हुई वीआई से, अगर बिना ट्रांसफार्मर के ये हम भेज देंगे तो आई की वैल्यू ज्यादा होगी और जो वायर पड़े हैं उसमें जूल्स लॉ ऑफ हीटिंग यानी आई की वजह से हीटिंग ज्यादा होगी और कुछ ही किलोमीटर में ही एनर्जी वेस्ट हो जाएगी, हम आगे भेज ही नहीं पाएंगे। तो हम किस तिकड़म में रहते हैं कि आई की वैल्यू कम हो, तो आई की वैल्यू अगर हमें कम करनी है तो वी हमें बढ़ाना पड़ेगा, तभी तो आई घटेगा, क्योंकि पावर तो फिक्स्ड है। तो हम यहां पर पावर स्टेशंस के पास में स्टेप अप ट्रांसफार्मर लगाते हैं। एक ट्रांसफार्मर लगा दीजिए ऐसे, जहां पर स्टेप अप ट्रांसफार्मर, ये स्टेप अप ट्रांसफार्मर लगाते हैं। उसके बाद बहुत हाई वोल्टेज पे, खूब हाई वोल्टेज कर देते हैं, तो current will be very less, और करंट जब कम हो जाएगी तो हीटिंग इफेक्ट भी कम हो जाएगा, आई स्क्वायर आर टी, तो कम हीट, कम एनर्जी लॉस होगी। फिर हमारे वो तार हमारे समझ लो मोटे तौर पे कई ग्रिड व्रिड में भी जाता है, लेकिन समझ लीजिए आपके घर तक आ गया कॉलोनी में, फिर कॉलोनी में एक ट्रांसफार्मर और लगाया जाता है जो कि स्टेप डाउन का काम करता है, स्टेप डाउन ट्रांसफर यानी वोल्टेज को डाउन करता है, वोल्टेज को कर देगा डाउन तो करंट जाएगी बढ़, क्योंकि आपने हाई टेंशन वायर भी देखे होंगे 11,000 वोल्ट 12, उसमें कोई भी छू जाए उड़ जाएगा तुरंत, वो सब होते हैं। फिर वो ट्रांसफार्मर में आते हैं, फिर हमारे घरों में 220 वोल्ट या 440 वोल्ट के कुछ उपक्रम होते हैं, वहां सप्लाई करने के लिए इतना वोल्ट कर देते हैं कि हम लोग उसका इस्तेमाल कर पाए।
तो इसका जो ट्रांसमिशन का खेल है वो हाई वोल्टेज पे ट्रांसमिशन किया जाता है, जिससे कि एनर्जी बर्बाद ना हो, वरना हीटिंग की वजह से तारों में एनर्जी बर्बाद हो जाएगी, 2-4 किलोमीटर से आगे चल नहीं पाएगा मामला। समझ में आई होगी बात। तो यहां पर दोनों जगह देखिए ट्रांसफार्मर इस्तेमाल हुए, स्टेप अप पावर स्टेशन के पास, स्टेप डाउन आपके घर के पास कॉलोनी में, जहां भी आप रहते हैं। तो ये बात देखिए समझने के लिए long distance transmission of electrical power, ये मैंने समझाया आपको कि ये, ये बुरी बात मैंने समझा दी है सरल शब्दों में। तो देखिए जनरेटिंग स्टेशन पे मान लो छाछठ सौ वोल्ट पे बनाया, 6600 वोल्ट पर, और उसको स्टेप अप किया 1,32,000 वोल्ट पर, बहुत हाई। और उसके बाद स्टेप डाउन करते हैं 11,000 वोल्ट पे लाते हैं, जो कि एरिया सब स्टेशन होता है, पावर स्टेशन होते हैं आपकी कॉलोनी में या कई कॉलोनी मिलके। उसके बाद आपके घरों के लिए 220 वोल्ट। इस तरह से इसकी सप्लाई होती है। ये क्वेश्चन जब भी पूछा जाए शानदार तरीके से आंसर कीजिएगा, मजा आ जाएगा। एक न्यूमेरिकल इसको कर लेते हैं जिससे आपको आइडिया पूरा मिलता रहे। How much current is drawn by the primary of a transformer which steps down दो सौ बीस, दो सौ बीस वोल्ट से लेकर 22 वोल्ट में आ गए। To operate a device with an impedance of 220 volt. Impedance कितना है? 220 वोल्ट। तो I2 लिखता हूं मैं आपको, इसकी वैल्यू हो जाएगी E2 upon Z2। 22 volt का डाउन किया है और 220 का इंपिडेंस है, 0.1 एम्पियर की करंट हो गई। और अगर एनर्जी लॉस नहीं है, जो हम मान के यही चलेंगे, तो input power is equal to output power. जब तक नहीं बोला जाएगा तब तक हम यही मानते हैं। तो हम लिख सकते हैं इसको क्या, E one I one power का फॉर्मूला लगा दिया है, is equal to E two I two. तो I one निकालने गए हम तो क्या लिखेंगे, E two I two upon E one. तो ये हो गया 22, आई टू निकाली थी 0.1 एम्पियर और ये रहा 220 वोल्ट, वैल्यू हो गई 0.01 एम्पियर। इस तरीके से ये आंसर आपका आ जाएगा। ये आप नोट कर लीजिए और ऐसे ही सवाल आपको मिलेंगे, प्यार से हो जाएंगे। खैर इसका स्क्रीनशॉट लें या नोट कर लें। एक सवाल हम लोग और लगाते हैं, उम्मीद हो गया होगा अब तक आपका। ये देखिए यहां की बात करते हैं, एक क्वेश्चन और है। In an ideal transformer number of turns in the primary and secondary are 200 and 1000। तो N1 N2, primary का मतलब N1 से, N1 है 200 और सेकेंडरी में है, कई किताबों में NP NS भी लिखा होता है तो वो कोई दिक्कत नहीं, प्राइमरी सेकेंडरी जिसको आप कह दीजिए 1000।
If the power input to the primary is 10 kilovolt, input power इतनी है at 200 volt, calculate output voltage and current in primary. तो पहले में हम देखिए रिलेशन जो जानते हैं वो होता है N two upon N one is equal to E two upon E one. इसी का इस्तेमाल करके ई टू निकाल लेते हैं। तो E one into N two upon N one, ये था जहां तक ई वन दो सौ वोल्ट और एन टू की वैल्यू हो गई एक हजार अपॉन दो सौ पाँच, एक हजार वोल्ट। ये आउटपुट वोल्टेज है, आउटपुट वोल्टेज। पहले वाले का आंसर आउटपुट वोल्टेज। नंबर टू की बात करते हैं, करंट इन प्राइमरी। तो हम ये जानते हैं कि P1 की वैल्यू क्या है, I1 into E one. तो अगर मैं करंट इन प्राइमरी निकालूं तो P1 upon E one, P one बोला है दस किलो वाट यानी ten thousand watt upon E one, और E1 कितना है दो सौ, तो वैल्यू हो गई पचास एम्पियर। बड़े प्यार से आप इस सबको कैलकुलेट कर सकते हैं, आराम से कैलकुलेट कीजिए और कोई भी समस्या नहीं, इसको नोट करें। अगला भी एक सवाल है, उसको भी हम लोग लेंगे। तो आइए चलते हैं अगले सवाल को लेने का प्रयास करते हैं। यहां पर आ गए हम लोग क्वेश्चन पर। A step down transformer is used to reduce the main supply of 220 volt to 11 volt. ठीक है। If the primary draws a current of 5 ampere and the secondary 90 ampere, what is the efficiency of the transformer? ये तो बड़े प्यार से हो जाएगा। देखिए E1 की वैल्यू बोली है 220 वोल्ट, E2 बोली है 11 वोल्ट, I1 बोला है 5 एम्पियर, I2 बोला है 90 एम्पियर। पावर इनपुट, पावर इनपुट जिसे आप PI कह सकते हैं, input power E1 I1 VI होता है ना, और इसकी वैल्यू लिख दीजिए E1 into दो सौ बीस इंटू पांच, ग्यारह सौ watt. Output power P output ये हो गया E two I two, E two है आपका ग्यारह वोल्ट, आई टू है नब्बे, तो कितना हो गया नौ सौ नब्बे watt. Efficiency जैसे ईटा दिखाते हैं तो होता है input power upon output power. तो इनपुट पावर है 1100 वॉट, उल्टा लिख गया क्या हम, पावर आउटपुट, इनपुट नीचे, power output upon power input. Power output हो गया 990 और ये हो गया 1100, तो 90.9 आ गया आपका, यानी इसे बोलेंगे 90% एफिशिएंसी। This is efficiency. इस तरीके से ये कर सकते हैं आप, इसको नोट कर लीजिए, फिर आगे बोलते हैं। अब इसके बाद जो टॉपिक अपने को सामने आएगा वो लास्ट टॉपिक है एसी जनरेटर, तो उसको देख लेते हैं, नोट कर चुके होंगे आप लोग। अब आ गया अपने पास एसी जनरेटर। तो एसी जनरेटर ये भी एक मिजनोमर है। मिजनोमर का मतलब नाम ऐसा है जैसे जनरेट कर रहा है एनर्जी, एनर्जी जनरेट नहीं करता, ये मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। मिजनोमर ऐसा ही होता है ना, इलेवेंथ क्लास में जैसे पढ़े थे लाइट ईयर्स, तो लाइट ईयर्स ऐसा लगता है जैसे समय की बात चल रही है, लाइट ईयर्स, ईयर्स मतलब साल, तो समय नहीं रहता, वो तो डिस्टेंस की यूनिट है लाइट ईयर। मिजनोमर बोलते हैं इसको कि लगता है ऐसा होगा लेकिन होता वैसा है। <laughs> तो ये AC generator, it is not the generator, ये एक तरह का कन्वर्टर है, मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। ये आप यहाँ देखिए, यहाँ मैग्नेट लगे हुए हैं नॉर्थ साउथ, बीच में अपर्चर है, कॉयल है रेक्टेंगुलर, और उसको हम लोग जोड़ देते हैं ब्रश वगैरह से, इसको घुमाते हैं। आपने देखा होगा यार, जो, अ, किसी की शादी वादी में गए होंगे, पीछे चलता नहीं है वो ट्रॉली लिए हुए जनरेटर, उसको डीजल वीजल डाले रहते हैं, जिसका भी हो मतलब डीजल से चल जाए या पेट्रोल से चल जाए, जैसा भी ले रखा उन्होंने। तो मान लीजिए डीजल डाल देते तो बड़ो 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 चालू रहता है और बैंड बाजा चल रहा होता है, बगल में लाइट वाले चल रहे होते हैं। वही जनरेटर होता है कि उसको वो इंजन होता है तो उसको डीजल पिला देते हैं, <laughs> मतलब दे देते हैं, इंजन चालू हो जाता है घूमना। तो इसको जैसे ही हम घुमाएँगे तो वो वहाँ जो काम हो रहा है वो जनरेटर नहीं है, वो तो बेसिकली कुछ मोटर हो गया कि उसको हम मैकेनिकल को, हाँ ठीक है, मैकेनिकल एनर्जी को हम लोग इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, जनरेटर ही है कि वहाँ पर उसको हमने घुमाया और घुमाने से हमारी बिजली पैदा हो गई। इसको घुमाने का काम किससे किया है? पेट्रोल वेट्रोल या डीजल से डाल के इंजन घुमाया है। अब इंजन में ये एक्सेल घूमने लगा, भाई इंजन ले लोगे तो इंजन में पहिए घुमाता है ना, तो ये एक्सेल घुमाने लगा, घुमाने से क्या हुआ, बिजली बननी शुरू हो गई। और वो बिजली जितने भी लैंप वैम्प लेके ट्यूबलाइट लेके चलते हुए चलते रहे, बीच में डांस होना शुरू हो गया, गाना भी गा रहे हैं वो। तो this is generator, ठीक।
अब इसका जो प्रिंसिपल होता है, the working of an AC generator is based on the principle of electromagnetic induction. Electromagnetic induction पे इस, ये इसका प्रिंसिपल बेस्ड है। ये मैग्नेटिक फील्ड में एक कॉयल को हम घुमाते हैं, तो कॉयल जब घुमाते हैं तो इसमें चेंज इन फ्लक्स होता है। भाई अगर ऐसे मान लीजिए जा रही है मैग्नेटिक फील्ड, अगर आपने हाथ ऐसे रखा है तो पूरा फिर ये टेढ़ा हो जाता है, कम फ्लक्स जा रहा है, तो there is a change in flux. उस चेंज इन फ्लक्स से इंड्यूस्ड ईएमएफ और उससे इंड्यूस्ड करंट, और करंट मिल लेनी है, इसीलिए सारा नाटक कर रहे हैं हम लोग। अब यहां जो फॉर्मूला लगता है देखिए, वो एक्सप्रेशन फॉर इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या लगता है, फाई की वैल्यू है एनबीए कॉस थीटा, तो फाई को लिखते हैं एनबीए कॉस थीटा की जगह कॉस ओमेगा टी, यानी NBA, NBA cos omega T. बढ़िया, हम जानते हैं कि जो इंड्यूस्ड ईएमएफ वाला चर्चा थी उसे E is equal to minus Faraday law समझा दिया उन्होंने, d phi by D T. तो इसको जब आप डिफरेंशिएट कर देते हैं तो डिफरेंशिएशन करने के बाद N B A omega sine omega T ये रिजल्ट मिल जाता है। अब इतनी वैल्यू को हम ई नॉट कह देते हैं, पीक, पीक वोल्टेज। तो ये सरल भाषा में इसको आप लिख सकते हो E is equal to E naught sine omega T. यह ध्यान रखिएगा कि ई नॉट की पूछा जाता है एन बी ए ओमेगा, अलग से कि आप पीक वोल्टेज बताइए, तो ये दोनों ही इक्वेशन अपने काम की हो जाती हैं। E naught N B A W है, एन बी ए ओमेगा है, जो आपको पीक वोल्टेज बता रहा है। तो ये नोट कर लिया होगा आपने। इसमें जो मेजर कंपोनेंट्स होते हैं वो देख लीजिए। तो कुछ फील्ड मैग्नेट होता है, ये लगा हुआ है फील्ड मैग्नेट नॉर्थ और साउथ। आर्मेचर है, आर्मेचर बोलते हैं ये जो कॉयल लगी है रेक्टेंगुलर, इसे कहते हैं आर्मेचर। देखिए स्लिप रिंग्स है, ये स्लिप रिंग्स लगी हुई है S one S two, they are slip rings, ये पढ़ा है टेंथ में आपने। ब्रशेस हैं, ये ब्रशेस लगे हुए हैं जिसके कनेक्शन में रहते हैं, टच करता रहता है। सोर्स ऑफ एनर्जी, एनर्जी इसलिए कि इसको घुमाएगा कौन। तो ये देखिए यहां पर जनरेटर मैंने बताया था, अगर आप सोचिए कि पानी से बिजली बनानी है तो जहां पे झरना गिर रहा है, हाइड्रो, हाइड्रो पावर प्लांट जो होते हैं, हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट्स, वहां पे हाइड्रो में क्या करते हैं, पानी गिर रहा है उसी के नीचे ये लगा देते हैं बड़ा सा टरबाइन, तो उसमें पानी गिरता है तो वो घूमता है, घूमता है तो बिजली बनती है, तो पानी से बिजली बना लेते हैं। और यही चीज आप लगा दीजिए जो विंड मिल्स होती हैं कि पंखा नुमा बना के, तो हवा चलेगी तो पंखा घूमेगा, ये घूमेगा तो बिजली बन जाएगी। कहीं से घुमवा दीजिए बस आप। कई जगह तो मैंने देखा था कि जिम विम में उन्होंने क्या किया था, जो लोग ट्रेडमिल पे चलते हैं उसी से कनेक्शन बना दिया था, बिजली जलती है। आपने देखा नहीं देखा मुझे नहीं मालूम, कमेंट करके बताइए कि वो जिम में जा रहे हैं और साइकिलिंग कर रहे हैं, उस साइकिल को ही कनेक्ट कर दिया और बिजली पैदा हो रही है। जुगाड़ है, बढ़िया, अच्छी बात है।
अब ये advantages of AC over DC, AC के डीसी के ओवर क्या एडवांटेजेस है, Alternating Current और डायरेक्ट करंट। तो एसी के फायदे, the generation of AC is more economical, काफी सस्ती होती है डीसी की अपेक्षा इसको बनाना। The alternating voltage can be easily stepped up और स्टेप डाउन, ट्रांसफार्मर की मदद से इसके वोल्टेज को आप आसानी से बढ़ा सकते हैं या आसानी से घटा सकते हैं, यानी फ्रीडम मिल गई हमको। The alternating currents can be reduced by using a choke coil without any significant wastage of energy. इसका Alternating Current को हम चोक कॉइल से काफी घटा सकते हैं, एनर्जी ज्यादा लॉस नहीं होगी। The alternating currents can be transmitted to distant places without any significant loss. Alternating current को बहुत दूरी तक आप भेज सकते हैं, तभी तो पावर स्टेशन से बनती है, हमारे घर तक आती है, आ जाती है, फिर भी लॉस होता है लेकिन फिर भी आ जाती है, डीसी नहीं आएगी। Also AC can be easily convert into DC. AC को रेक्टिफायर्स की मदद से, जो सेमीकंडक्टर्स में आप पढ़ते हैं, उसकी मदद से डीसी में कन्वर्ट किया जा सकता है। AC machines are simple and robust and do not require much attention during their use. जो मशीन्स होती हैं, जो एसी पंखा का सब एसी पे चलता है हम लोगों का, इसीलिए कि वो रोबस्ट होती हैं, जल्दी खराब नहीं होती। आगे की बात करते हैं, इसके कुछ घाटे भी हैं। तो डिसएडवांटेजेस क्या हैं Alternating Current के ओवर डीसी? इसकी जो पीक वैल्यू है वो होती है root two times I R M S. जैसे हमारे घरों में सप्लाई तो 220 वोल्ट हो रहा है, लेकिन उसकी पीक वैल्यू कितनी है, 311 वोल्ट। तो हमारे लिए डेंजरस हो जाता है ये, घबला चपका लेगा। In phenomena like electroplating, electro refining, electrotyping, AC can not be used. आप इलेक्ट्रोप्लेटिंग में देखते हैं ना, एनोड कैथोड बनाते हैं, इधर एनोड इधर कैथोड। अब, अब ये प्लस अगर है, ये माइनस है, तो ये हमेशा बदल रहा है, तो कहां यहां पर इलेक्ट्रोप्लेटिंग कर पाएंगे? केमिस्ट्री में पढ़े होंगे। प्लस वाले आयंस कहां जाएंगे, भटक जाएंगे, मतलब वो जा ही ना पाएंगे, तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग नहीं कर पाएंगे। AC is transmitted more from the surface of the conductor. AC surface से जाती है than from inside. This is called skin effect. Therefore several fine insulated wires are required for transmission of AC. कहने का मतलब है ये जो एसी होती है ये इस वायर के सरफेस से जाती है, अंदर से नहीं जाती। तो आपने देखा होगा कि कोई भी बिजली का तार छीलेंगे ना तो उसमें बहुत सारे पतले पतले तार ऐसे मिलेंगे आपको। ये एसी के लिए इसकी जरूरत है, क्योंकि इस, आपको सरफेस एरिया बढ़ाना पड़ेगा ज्यादा करंट के लिए, वरना नहीं जा पाएगी। तो आप कभी तार छीलेंगे अपने घर वाला जो बिजली का तार होता है तो पतले पतले तार उसमें दिखेंगे, एक की जगह 10 20 30 दिखेंगे। तो ये इसके डिसएडवांटेजेस है जो आपको इस्तेमाल इस तरह समझना पड़ता है। एक न्यूमेरिकल सा है, इसको करने का प्रयास कर लेते हैं।
An AC generator consist of a coil of 100 turns, N की वैल्यू 100, and cross sectional area 3 metre square, यानी ए भी दे रखा है 3 metre square, rotating at a constant angular speed of 60 radians, omega, omega भी दे रखा है 60 radian per second. In a uniform magnetic field, B is also there, 0.04 tesla. The resistance of the coil is 5 ohm, R दे रखा है। अब देखिए क्या पूछ रहे हैं, calculate maximum current drawn from the generator. Maximum current कितनी होगी? आई नॉट। आई नॉट का मतलब है E naught upon R. E naught को भी हम लोगों ने समझा था, N B A omega upon R. Value रख दीजिए, एन है 100, बी है 0.04, एरिया है 3, ओमेगा है 60, आर है 500। इसको जब सॉल्व करेंगे तो वैल्यू मिलेगी 1.44 एम्पियर। ये पहले का आंसर आ गया, peak current E naught N B A omega. अब नंबर 2 देखते हैं, maximum power dissipated in the coil. तो मैक्सिमम पावर क्या रही? P E R M S into E R M S, ये फॉर्मूला होता है, I R M S into cos phi. अब मैक्सिमम करंट जब बोलेंगे तो थोड़ा सा उसको ऊपर कर लेता हूं, पी मैक्सिमम में पावर फैक्टर 1 हो जाएगा, E R M S, I R M S और ये हो गया 1 फॉर मैक्सिमम पावर। तो इसको लिख सकते हैं E naught upon root two into I naught upon root two, या और तब्दीली के लिए तो लिख सकते हैं I naught square upon two. इसी को कन्वर्ट कर दिया ई नॉट को V is equal to I R से, आई नॉट इंटू are से। अब देखिए अब ये वैल्यूज हमारे पास हैं, आई नॉट निकाल चुके हैं 1.44, आर था हमारे पास 500 अपॉन 2, सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा 518.4 वॉट। ये आंसर हो गया। तो इसको भी आप नोट कर लीजिए, मैं थोड़ा नीचे कर देता हूं जिससे आपको पूरी चीज समझ में आ जाए। तो ये आप इसको नोट कर लें बेटा, और मेरे ख्याल से इतनी देर में नोट कर लिया होगा, फिर इसको ऊपर ले जाते हैं। तो ये पूरा वन शॉट मैंने कवर कर दिया है। ये वन शॉट में खासियत यही थी कि सारे टॉपिक्स कवर किए गए हैं आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग। रुक जाओ भाई, कहाँ भाग रहे हो। सारे टॉपिक कवर किए गए हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग, बिल्कुल परफेक्ट। जीरो टू हीरो, यानी कि जो भी आपको नहीं आता किसी बच्चे को वो भी देखेगा तो समझ जाएगा। पूरी पढ़ाई कराई है, कोई फालतू के टॉक्स किए नहीं, आपने देखा होगा। लाइक और कमेंट करके आप बता सकते हैं। इसका प्रेजेंटेशन चाहिए तो Arvind Academy का टेलीग्राम चैनल है, वहां पर डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए। और जो बच्चे मुझसे पढ़ना चाहते हैं, Arvind Academy app भी है, वहां पे कोर्सेज है जो आपको नंबर बढ़ाने में, नंबर अच्छे लाने में मदद कर सकते हैं। इस Arvind Academy app का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you very much, wish you all the best for your exams. Bye.